Hello everyone guys, my name is Vinit Kakriya and I am your con teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. और अब number system की दुनिया में और एक धांसू टॉपिक की हम जो शुरुआत कर रहे हैं गाइस, उसका नाम है number of trailing zeros और इसी को मैक्सिमम पावर थ्योरम बोला जाता है। बेसिकली ये एक मैक्सिमम पावर थ्योरम की ट्रिक है, उससे आप number of trailing zeros, अब सर ये trailing zeros क्या है सब बताऊंगा। क्वेश्चन की थीम क्या होगी, ट्रेलिंग जीरो फाइंड करना मतलब एग्जैक्टली क्या फाइंड करना, मैक्सिमम पावर फाइंड करना मतलब एग्जैक्टली क्या फाइंड करना, सब बताऊंगा आपको इंट्रोडक्शन में, और फिर उसके हम देखेंगे मस्त मस्त क्वेश्चन। तो यार ये भी डायरेक्ट एग्जाम वैरायटी है जो एक बहुत ही बेसिक ट्रिक से सॉल्व होगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक से सॉल्व होगी। अगर आप कैलकुलेटर यूज करो तो ये फेल है, लेकिन वो ट्रिक से अच्छे अच्छे क्वेश्चन इसके सॉल्व हो जाते हैं। तो क्या होता है ट्रेलिंग जीरो, कैसे फाइंड किया जाता है, क्या होता है मैक्सिमम पावर, कैसे फाइंड किया जाता है, आज ये सब हम देखेंगे एक बेहतरीन ट्रिक के साथ इस नंबर लेक्चर नंबर फाइव में, है ना। तो number system की दुनिया का लेक्चर नंबर फाइव है। पिछला यूनिट डिजिट थ्योरम आपने देखा होगा, नहीं देखा होगा तो देख लो गाइस, बहुत important exam point of view. उसी तरह अब ये भी, कम ऑन गाइस। तो आज क्या क्या देखने वाले हैं, जैसे मैंने कहा concept and trick for finding number of trailing zeros, है ना। क्या होता है कंसेप्ट भी बताऊंगा आपको, trailing zeros मतलब क्या, और उसको निकालने की ट्रिक भी बताऊंगा। फिर उससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस करेंगे, जैसे वो होता है फिर हम तुरंत कंसेप्ट एंड ट्रिक देखेंगे फाइंडिंग मैक्सिमम पावर। तो क्या होता है कंसेप्ट, कैसे क्वेश्चन आते हैं और उसको फाइंड कैसे किया जाता है, वो ट्रिक बताऊंगा और फिर उसके हम क्वेश्चंस करेंगे, है ना। तो यस गाइस, शुरुआत करते हैं number of trailing zeros theorem का। तो number of trailing zeros मतलब क्या, trailing zeros मतलब पता है, जैसे अगर मैं आपको एक नंबर दे दूं two five seven eight zero zero zero, मान लो ये हमारा एक नंबर है। अगर मैं इसमें बोलूं find number of trailing zeros, तो पता है आप क्या बोलोगे, एक दो तीन, तीन। number of trailing zeros मतलब नंबर, ये जो भी जितने नंबर ऑफ जीरोस पे खत्म होता है उतने नंबर ऑफ जीरोस को काउंट कर लो, उसको trailing zeros बोला जाता है। खत्म, कंसेप्ट इत्तू सा है। trailing zeros मतलब क्या, किसी भी नंबर या कोई भी बड़ा सा एक्सप्रेशन दिया जाएगा आपको, उसका जो भी फाइनल आंसर आएगा उस फाइनल आंसर से उसको मतलब नहीं है। जैसे यूनिट डिजिट थ्योरम में आपने देखा था, यूनिट डिजिट थ्योरम में आपको सिर्फ यूनिट डिजिट से मतलब था, पूरा आंसर क्या आ रहा है मतलब नहीं। उसी तरह यहाँ बड़े बड़े एक्सप्रेशन दिए जाएंगे, लेकिन क्वेश्चन पूछेगा कि बताओ इसमें trailing zeros कितने, और trailing zeros मतलब उस नंबर के एंड में, है ना, उस नंबर के एंड में जितने लाइन से जीरोस है ट्रेलिंग, है ना, जितने लाइन से एक ट्रेल बन रहा है जीरोस का, वो काउंट कर लो, खत्म। तो अगर मैं ये नंबर मान लो एक एक्सप्रेशन का आंसर मेरा ये आया, तो इसमें number of trailing zeros कितने हैं, थ्री। अगर मैं बोलूँ बताओ नंबर ऑफ जीरोस, तो आप बोलोगे three, number of trailing zeros three. मान लो अगर कोई ऐसा आंसर आता तो number of trailing zeros, अगर मान लो कोई एक्सप्रेशन का आंसर ये आता तो इसमें आप number of trailing zeros कितने बोलते हैं, one three five zero seven eight zero five two zero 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 zero. तो trailing zeros कितना बोलते हैं, आप में से काफी लोग सोच रहे होंगे सर यहाँ पे number of trailing zero six आएगा, कोई सोच रहे होंगे सर फोर आएगा। गाइस तो जो सिक्स बोल रहे हैं वो बिल्कुल गलत है।
मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको कंसेप्ट बताया कि trailing zeros मतलब क्या, नंबर खत्म होने के बाद यानी नॉन जीरो डिजिट के बाद आखिरी में जितने लाइन से जीरोस है, बस क्वेश्चन वो पूछेगा आपको। trailing zeros मतलब क्या होता है, बस वही कि लास्ट में कितने जीरो है लाइन से, उसके बीच यानी नंबर के बीच में अगर कोई एक दो जीरो आ चुके, देखो जैसे यहाँ पे एक जीरो आया, यहाँ पे जीरो आया, वो नंबर का पार्ट है, वो नंबर का हिस्सा है, ये भी नंबर का हिस्सा है, लेकिन इन दो जीरोस को trailing zeros नहीं बोला जाता क्योंकि यहाँ कंटिन्यूटी ब्रेक हो गई ना। जीरो के बाद वापस जीरो की सीरीज थोड़ी ना शुरू हुई, या जीरो के बाद सेवन आ गया कंटिन्यूटी ब्रेक हो गई जीरो की, या जीरो के बाद फाइव हुआ कंटिन्यूटी ब्रेक हो गई, लेकिन देखो यहाँ से जो कंटिन्यूटी है वो आखिरी तक बरकरार है। तो trailing zeros कितने बोलोगे आप, फोर। समझे गाइस? तो number of trailing zeros का कंसेप्ट बस इतू सा है कि कोई भी नंबर में आखिरी में जितने लाइन से जीरो है उतने बोल दो। अगर उस नंबर के बीच में कोई जीरो आ भी जाता है तो ट्रेलिंग जीरो का पार्ट नहीं होता, जैसे कि ये जीरोस, इसमें trailing zeros कितने हैं फोर, इसमें कितने हैं थ्री। तो कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया है, है ना, कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया। बात करते हैं ट्रिक की। आप सोचोगे सर ट्रिक कैसे निकालें, मतलब पूरा एक्सप्रेशन अगर दिया होगा तो सॉल्व करना पड़ेगा पूरा। जैसे आपने एक सिंगल वैल्यू फॉर्म में आंसर लाया, वैसे क्या हमें सिंगल वैल्यू फॉर्म में आंसर लाकर फिर लास्ट के जीरोस काउंट करने होंगे? नहीं गाइस, ऐसा करोगे तो फिर तो पैर पे कुल्हाड़ी, फिर से पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाली बात हो गई है, है ना, इतना टाइम थोड़ी ना एग्जाम में। तो अब इसकी एक ट्रिक है, पहले तो एक्सप्रेशन देख लो कैसे आएंगे और फिर आप खुद बोलोगे कि नहीं सर हमें तो डायरेक्ट पूरा कन्वेंशनल मेथड से नहीं करना है, हमें पूरा कैलकुलेट नहीं करना है सर, बचा लो इस क्वेश्चन से, है ना। तो फिर आप खुद बोलोगे सर ट्रिक बताओ। तो देखो कैसे क्वेश्चन आते हैं। अब देखो number of trailing zeros में दो टाइप की सीरीज आती है, एक आती है रैंडम, एक आती है, ये अपने आप से मैंने नाम दिए है, और एक आती है सिस्टमेटिक। तो रैंडम सीरीज और सिस्टमेटिक सीरीज दोनों में नंबर ऑफ जीरोस निकालने का अपना अपना फंडा है, दोनों की थीम सेम है, है ना। लेकिन देखो अब फंडा क्या है, तो सबसे पहले मैं आपको बात करूंगा रैंडम सीरीज की। रैंडम सीरीज मतलब क्या, कोई भी नंबर कभी भी आ जाना। सिस्टमेटिक हम किसको बोलते हैं, जो प्रेडिक्टेबल होती है, जैसे कि one into two into three into four. अब ये सिस्टमेटिक हुई ना, यहाँ पे आप बोल सकते हो कि सर अगला नंबर फाइव आएगा, अगला नंबर सिक्स आएगा, ये सिस्टमेटिक है। मान लो कोई ऐसी है two into four into a six into eight, ये भी क्या हुई, सिस्टमेटिक हुई, क्योंकि ये प्रेडिक्टेबल है। अगला नंबर अगर मैं बोलूँ तो आप बोलोगे ट्वेल्व, नेक्स्ट नंबर फोर्टीन, है ना। या फिर कोई फैक्टोरियल सीरीज जो होती है, फाइव फैक्टोरियल, वन ट्वेंटी फैक्टोरियल, ये फैक्टोरियल सीरीज भी क्या होती है, सिस्टमेटिक सीरीज होती है। तो जब भी सिस्टमेटिक सीरीज है तो उसको निकालने का एक बहुत ही अलग फंडा है। हालांकि थीम दोनों की सेम है, लेकिन ये और भी आसानी से निकल जाता है, आसानी से, सिंपल में, है ना। तो यहाँ पे देखो आप बोलोगे सर फैक्टोरियल मतलब क्या, किसी को तो ये भी नहीं पता होगा तो वो बता दूं, ये फैक्टोरियल मतलब एक्सक्लेमेटरी मार्क नहीं, वाओ वाला नहीं, ये फाइव फैक्टोरियल, फैक्टोरियल का यहाँ मैथमेटिकल मीनिंग है। तो किसी भी नंबर का फैक्टोरियल मतलब उसका डिसेंडिंग में मल्टीप्लिकेशन जब तक वन नहीं आ जाता, है ना। ये परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में काफी यूज करोगे आप। तो फाइव फैक्टोरियल मतलब फाइव का डिसेंडिंग में मल्टीप्लिकेशन टिल वन, जब तक वन नहीं आ जाता।
अगर फोर फैक्टोरियल होता तो फोर का डिसेंडिंग में मल्टीप्लीकेशन। देखो मुझे बताओ तो फैक्टोरियल सीरीज भी क्या बनती है, सिस्टमेटिक सीरीज बनती है ना, प्रेडिक्टेबल है, ये भी एक सिस्टमेटिक सीरीज है। 120 फैक्टोरियल मतलब 120 का डिसेंडिंग में मल्टीप्लीकेशन कब तक, जब तक वन नहीं आ जाता। ये भी एक सिस्टमेटिक सीरीज है। तो जब भी सिस्टमेटिक सीरीज है तो उसको निकालने का एक बहुत ही आसान तरीका है, और भी आसान तरीका रादर दैन रैंडम सीरीज। तो रैंडम सीरीज आप समझ ही गए होंगे, जो सिस्टमेटिक नहीं वो रैंडम है, यानी कोई भी नंबर कभी भी आ रहा है, जैसे कि thirteen into fifty seven into five into fifteen, है ना, यहाँ पे कोई भी तालमेल है नंबर्स के बीच में। अगर मैं आपको नेक्स्ट नंबर बोलूँ तो आप प्रिडिक्ट कर पाओगे? नहीं। तो रैंडम सीरीज जब आए तो एक अलग फंडा है, उसी फंडे को और थोड़ा सिंपल किया है सिस्टमेटिक में। फंडा वही है जो रैंडम सीरीज में हम यूज करने वाले, लेकिन उसको और सिंपल किया है अगर सीरीज सिस्टमेटिक हो। तो guys number of trailing zeros निकालते समय आपको बस अब, अब कैसे थॉट प्रोसेस होनी चाहिए वो समझो। जब भी आप number of trailing zeros निकालोगे तो आपका पूरा फोकस किस पे होगा, पहले तो कि जो सीक्वेंस आपको दी है नंबर्स की, जो सीरीज आपको दिया है, जो एक्सप्रेशन आपको दिया है नंबर्स का, वो रैंडम फॉर्म में है या सिस्टमेटिक। और वो तो आप आंखों से बता सकते हो, इस तरह से कुछ है, फैक्टोरियल फॉर्म में कुछ है तो सिस्टमेटिक, अगर ऐसा कुछ भी कोई भी नंबर कहीं भी दिया है तो रैंडम। तो ठीक है, तो अब मैं शुरुआत करता हूँ सबसे पहले रैंडम सीरीज को कैसे फाइंड किया जाता है। तो कोई भी रैंडम सीरीज में number of trailing zeros, चलो शुरुआत करते हैं, fifteen, eighteen, forty five, fifty five, eight, six twenty five, one twenty and again fifteen. चलो तो गाइज ये एक सीरीज और आप खुद देखकर बता सकते हो कि सिस्टमेटिक तो नहीं, क्योंकि कोई भी नंबर रैंडमली कभी भी आ रहा है। तो रैंडम सीरीज में अब नंबर ऑफ जीरोस कैसे निकाले। अब पहली बात तो पहला सबसे कन्वेंशनल ट्रेडिशनल अप्रोच क्या आप समझ गए होंगे कि इस पूरे नंबर को मल्टीप्लाई करो। और आपको पता है कि cat में खैर कैलकुलेटर अलाउड है, लेकिन कभी-कभी इतना बड़ा एक्सप्रेशन होता है कि कैलकुलेटर भी सिंटेक्स एरर बता देता है। दूसरी बात, आपको बाकी ओमेट में कैलकुलेटर अलाउड नहीं है, तो ऐसे नंबर को क्या आप अपने आप से मल्टीप्लाई करने की हिम्मत करोगे? कर तो लोगे, लेकिन फिर क्या वो इफेक्टिव है? टाइम कितना बर्बाद होगा। तो गाइस सिंपल है, तो ऐसे क्वेश्चन में हम कन्वेंशनल अप्रोच तो यूज़ नहीं करेंगे कि पूरा मल्टीप्लाई करेंगे और फिर लास्ट में कितने जीरोस है काउंट कर लेंगे, ना ना मुन्ना ना, हम ऐसा नहीं करेंगे। तो अब ट्रिक क्या है? तो गाइज अब वो ट्रिक पे आने से पहले हम थोड़े पास्ट में जाते हैं, हिस्ट्री में जाते हैं, है ना। आप मुझे बताओ, हम फाइंड कर रहे हैं जीरोस, बट जीरोस का जन्म किसने दिया? आर्यभट्ट। आर्यभट्ट ने खोज की है, ठीक है। आप सोचोगे आर्यभट्ट, तो आर्यभट्ट ने खोज की है। जीरो को जन्म किसने दिया है? जीरो के माता पिता कौन है? जीरो आया कैसे? जीरो आया है दो प्राइम फैक्टर के मल्टीप्लीकेशन से गाइस। जीरो आता है दो प्राइम फैक्टर के मल्टीप्लीकेशन से, यानी कि टू एंड फाइव, इन दोनों के मल्टी, आप बोलोगे सर टेन से मल्टीप्लाई करो जीरो मिलेगा, बट टेन भी कैसे आया है? इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन।
मतलब जीरो के माता पिता कौन है? टू एंड फाइव। सर माता कौन है इसमें, पिता कौन है वो आप देख लो, ठीक है, आप फिगर आउट कर लो। लेकिन टू इंटू फाइव ये है गाइज वो दो प्राइम फैक्टर जिनके मल्टीप्लीकेशन से जीरो जन्म हुआ है, जीरो क्रिएट हुआ है। तो खत्म। अगर आपको नंबर ऑफ जीरोस काउंट करना है तो आपको पास्ट में जाकर ये समझना होगा कि जीरो को जन्म देने वाले ये दोनों हैं। तो जब तक ये दोनों मिलेंगे नहीं जीरो का जन्म होगा नहीं। और वो कितने पेयर मिल रही है बस वो काउंट करना है। जितनी टू इंटू फाइव की पेयर है, जितनी टू इंटू फाइव की नंबर ऑफ पेयर से उतने नंबर ऑफ जीरोस होते हैं। सो बात की एक बात, ठीक है। तो टू इंटू फाइव की बस पेयर काउंट कर लो, जितनी टू इंटू फाइव की पेयर से उतने number of zero, that's it, ठीक है। सिंपल, देखो टेन ही देख लो आप, टेन में एक ही जीरो है, क्यों? क्योंकि टू इंटू फाइव की एक ही पेयर बनती है। हंड्रेड देख लो गाइस, हंड्रेड को आप कैसे लिखोगे? Hundred can be written as four into twenty five. Four मतलब ही क्या हुआ टू स्क्वायर, ट्वेंटी फाइव मतलब ही क्या हुआ फाइव स्क्वायर। तो guys two square into five square को मैं ऐसे लिख सकता हूँ टू इंटू फाइव का होल स्क्वायर, टू का भी स्क्वायर है फाइव का भी स्क्वायर है, तो टू इंटू फाइव का होल स्क्वायर। तो देखो गाइज हंड्रेड में दो जीरो है, क्यों? क्योंकि टू इंटू फाइव की दो पेयर्स है। टेन में एक ही है, टू इंटू फाइव की एक ही पेयर है। हंड्रेड में देखो टू इंटू फाइव की दो पेयर्स होती है, इसलिए हंड्रेड में दो जीरो होते हैं। अगर आप और आगे जाओ थाउजेंड, तो थाउजेंड को हम कैसे लिख सकते हैं eight into one twenty five. Eight मतलब क्या two cube, one twenty five यानी five cube, again two cube into five cube को हम कंबाइनली लिख सकते हैं टू इंटू फाइव का होल क्यूब। तो थाउजेंड में तीन जीरो पता है क्यों है? क्योंकि यहाँ टू इंटू फाइव की तीन पेयर बनती है। तो जितनी टू इंटू फाइव की पेयर उतने नंबर ऑफ जीरो, खत्म। This is the only theme of this topic, ये इकलौता थीम है इस टॉपिक का, ठीक है। तो गाइज आपको बस अब क्या करना है, जो भी सीरीज दी है बाकी प्राइम फैक्टर के तेल लेने थ्री सेवन इलेवन हमें उससे मतलब नहीं, हमें सिर्फ क्या काउंट करना है कि इसमें टू कितनी बार है और फाइव कितनी बार है, और फिर हमें टू इंटू फाइव की पेयर मिल जाएगी कि टू इंटू फाइव की कितनी मैक्सिमम पेयर हम बना सकते हैं। जितनी मैक्सिमम पेयर बनेगी उतने जीरो रहेंगे, ना उससे एक कम ना उससे एक ज़्यादा, समझे? सो टू इंटू फाइव का एक पेयर है तो एक जीरो, दो पेयर है तो दो जीरो, तीन पेयर है तो तीन जीरो, सो ऑन। तो गाइज खत्म, शुरुआत करेंगे। <clears throat> ये रहे आपके सारे। और अब आप सर ऐसे टू और फाइव हम कैसे काउंट करेंगे, तो उसके लिए दो लेक्चर से हम देख रहे हैं। सबसे पहले हमने नंबर ऑफ फैक्टर्स के केस में देखा था, याद है ना, lecture number three number system का प्ले लिस्ट है, अगर आपने मिस किया होगा तो देख लेना, आपने इसी यूट्यूब चैनल पे आपको दिख जाएगा। तो उसमें हमने मेथड ऑफ फैक्टराइजेशन सीखा था। यूनिट डिजिट थ्योरम के भी लास्ट क्वेश्चन में हमने मेथड ऑफ फैक्टराइजेशन को यूज किया था। बस यहाँ पे भी वही करना है, जो भी नंबर के आप ओरली प्राइम फैक्टर फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो उसको करो, जिसको नहीं कर सकते उसको फैक्टराइज करो, है ना। जैसे 15 तो मेरे को ओरली पता है, 15 can be written as five into three.
फाइव इंटू थ्री एटीन को अगेन मेरे को मालूम है एटीन मतलब क्या होता है? एटीन यानी होता है six into three but six या नाइन इंटू टू है ना? बट नाइन भी खुद एक कंपोजिट नंबर है तो नाइन को हम कैसे लिखेंगे? थ्री स्क्वायर इंटू टू बराबर? थ्री स्क्वायर इंटू टू हालाँकि हमें थ्री से मतलब नहीं है, हमें सिर्फ़ किससे मतलब है? टू एंड फाइव से। तो पहले तो सारे नंबर को हम फैक्टराइज कर रहे हैं गाइस तो ये हुआ फिफ्टीन के factor five into three factorise करना मतलब उसके प्राइम फैक्टर फॉर्म में है। तो देखो फाइव भी और थ्री भी प्राइम फैक्टर है। एटीन मतलब क्या होता है, अगर आपको एटीन का डायरेक्ट नहीं आता तो हमने मेथड पता है आपको एटीन टू से डिवाइड होगा नाइन आया। अब नाइन टू से तो नहीं होगा थ्री से होगा। अब थ्री खुद थ्री से होगा। तब तक करो जब तक वन नहीं आ जाता। तो एटीन को हम कैसे लिख सकते हैं? थ्री टू टाइम्स यानी three square and two one time यानी टू। बस गाइस फोर्टी फाइव मतलब क्या होता है? नाइन इंटू फाइव नाइन मतलब फिर से थ्री स्क्वायर इंटू फाइव बराबर? फिफ्टी फाइव मतलब क्या होता है? इलेवन इंटू फाइव एट मतलब क्या होता है? Two cube six twenty five मतलब फाइव रेस टू फोर होता है, ठीक है? अगर नहीं पता है तो आप यहाँ पे ये कर सकते हो। फाइव को डिवाइड कर लो एक बार, फाइव से हो रहा है, पक्के में हो रहा है। सर टू से थ्री से क्यों ट्राई नहीं किया? देखो टू से तो पक्का नहीं होगा, ऑड है। थ्री से आप कर लो, नहीं होगा तो फाइव से करो। और अगर थ्री से होना भी है, मान लो आपने डायरेक्ट फाइव से भी शुरुआत कर दी, ये यूनिट डिजिट फाइव देखा तो दिमाग में बत्ती जली कि फाइव से तो पक्का डिवाइड होगा तो आप फाइव से शुरू करो, अगर थ्री से होना है तो आगे हो जाएगा। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि आपने छोटे वाले से ही शुरुआत करनी है, ठीक है? तो फाइव से डिवाइड किया वन ट्वेंटी फाइव और फाइव से डिवाइड किया ट्वेंटी फाइव और फाइव से डिवाइड किया फाइव और फाइव खुद एक प्राइम फैक्टर है। तो सिक्स ट्वेंटी फाइव मतलब फाइव रेस टू फोर, ठीक है? Now one twenty one twenty मतलब क्या होता है? ट्वेल्व इंटू टेन, है ना? टेन मतलब फिर से टू इंटू फाइव होता है, ट्वेल्व मतलब फिर से टू स्क्वायर इंटू थ्री होता है, तो इन शॉर्ट ये क्या बन जाता है? Two cube into three into five, बराबर? चाहे तो चेक कर लो। वन ट्वेंटी को मैं पहले टू से डिवाइड करूँगा सिक्सटी, और टू से करूँगा थर्टी, और टू से करूँगा फिफ्टीन, अब थ्री से होगा फाइव, और फाइव खुद एक प्राइम नंबर है। मतलब वन ट्वेंटी को वन आते आते क्या लगा? Two cube, two three times, three one time and five one time, तो two cube into three into five. And last क्या बचा? फिफ्टीन, फिफ्टीन तो हमें पता है five into three. Guys finish. तो ये रहा आपके सारे नंबर का, कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं थी, हमने सिर्फ क्या किया फैक्टराइज, और ये सारे फैक्टराइज तो आपको मैंने बताया करके, अदरवाइज एक बार आपको एक्सपर्टीज आ गई, प्रैक्टिस में आ गए तो आप ओरली कर सकते हो। और जैसे मैंने कहा कि आपको सिर्फ number of trailing zeros निकालना, तो हमें बाकी प्राइम फैक्टर से मतलब नहीं, हमें सिर्फ क्या देखना है कि इस पूरे एक्सप्रेशन में, इस पूरे एक्सप्रेशन में टू कितनी बार है और फाइव कितनी बार है, खत्म। तो टू पहले काउंट करेंगे, यहाँ तो कोई टू नहीं है, यहाँ पे एक टू है वन, फिर यहाँ पे कोई टू नहीं है, ठीक है। अच्छा लेकिन फाइव हो सकता है इसलिए मैं कट नहीं करता, तो पहले टू काउंट हम कर रहे हैं, तो टू यहाँ पे एक बार है, है ना, फिर यहाँ पे नो नो, यहाँ पे टू है तीन बार, तो एक और तीन चार हो गए, यहाँ का एक और ये तीन चार हो गए, यहाँ पे और तीन बार है, चार और तीन सात, और आगे कहीं पर भी है नहीं, तो टू आया सेवन टाइम्स।
टू आया सेवन टाइम्स। अब फाइव काउंट कर लो गाइस, फाइव एक बार, फिर फाइव आया दो बार, तीन बार, तीन और चार सात बार। देखो यहाँ पे चार फोर टाइम्स है, जितनी पावर उतने टाइम्स। तो यह एक बार इस ब्रैकेट में एक बार, इस ब्रैकेट में एक बार, तीन और ये चार सात और ये आठ और ये नौ, नाइन टाइम्स। तो गाइज इस पूरे एक्सप्रेशन में टू हमारे पास सेवन टाइम्स है, फाइव हमारे पास नाइन टाइम्स है। अब सिंपल है, वीडियो को पॉज करके मन ही मन सोचो एक बार कि बताओ इसमें नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे। आप में से कोई स्टूडेंट सोचेंगे सेवन, कोई सोचेंगे नाइन, कोई सोचेंगे दोनों का एडिशन सिक्सटीन। तो मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि मैंने आपसे क्या कहा था, नंबर ऑफ जीरोस उतने जितनी टू इंटू फाइव की पेयर है, पेयर, पूरी पेयर। सिर्फ टू अकेला जीरो क्रिएट नहीं कर सकता, सिर्फ फाइव अकेला जीरो क्रिएट नहीं कर सकता, दोनों की पेयर जीरो को क्रिएट करती है। तो टू इंटू फाइव की कितनी पेयर आप मैक्सिमम यहाँ बना सकते हो गाइज? सेवन। क्योंकि पता है नाइन टाइम्स हमारे पास फाइव है, लेकिन टू फाइव को पेयर किससे बनानी है? टू से। तो टू तो सिर्फ सात ही बार है ना, तो पेयर तो जो इस फाइव भले ही हमारे पास ज़्यादा है, लेकिन इसके सेवन टाइम्स ही हमारे पास टू है, तो जो फाइव है वो पेयर मैक्सिमम कितने टू से बना सकते हैं? सेवन टू से। यानी पेयर हमारे पास सात ही बनेंगी, बचे हुए जो फाइव है वो ऐसे ही रह जाएंगे, है ना। बचे हुए दो सिंगल फाइव है, सिंगल फाइव दो, वो ऐसे ही रह जाएंगे। सिंपल है यार, बहुत लॉजिकली सोचो। मान लो मेरा मैरिज ब्यूरो है और मेरे पास सेवन गर्ल्स का बायोडेटा आया है और नाइन बॉयज़ का बायोडेटा आया है, तो मैक्सिमम कितनी शादियां मैं करवा सकता हूँ? सेवन गर्ल्स है, नाइन बॉयज़ है, बट मुझे शादी करवानी है, तो शादी मतलब क्या होता है? Pair of boy and girl. तो गाइज यहाँ पे भले ही सेवन नाइन बॉयज़ है बट गर्ल्स तो सेवन ही है ना, तो मैक्सिमम सात ही शादियाँ करवाऊंगा। दो लड़के यूं ही पोपटलाल रह जाएंगे, कुंवारे रह जाएंगे, है ना। तो ख़त्म है, सिंपल है गाइज। तो मेरे दोस्तों यहाँ पे अगर मैं आपको बोलूँ नंबर ऑफ जीरोज़ या number of trailing zeros, तो आप बोलोगे जितनी टू इंटू फाइव की पेयर है और वो मैक्सिमम सेवन ही बन रही है। वो मैक्सिमम कितनी बन रही है? Seven. Seven pairs of two into five, इसलिए number of trailing zeros seven. खत्म, एवरीवन चमका, और कुछ नहीं इसमें, इतू सा टॉपिक है। तो जब भी रैंडम आएगा, ये हम किसके लिए, मैं, मैंने कहा दो ही वैरायटी देखनी है, एक तो रैंडम और सिस्टमेटिक। सिस्टमेटिक तो इससे भी इजी, इससे भी हलवा है, क्यों मैं बताऊंगा आपको, उसका रीज़न भी बताऊंगा। तो गाइज जब भी लेकिन रैंडम सीरीज आपको क्या करना है, सारे नंबर को फैक्टराइज करो, उसमें जो भी टूज है काउंट करो, बाकी सारे प्राइम फैक्टर से हमें मतलब नहीं है, टू कितने काउंट करो, फाइव कितने काउंट करो, और जितनी मैक्सिमम पेयर बना रही उतना आंसर। और मैक्सिमम पेयर की ये बात भी आप समझ लो, दिमाग में फिट कर लो, मैक्सिमम पेयर इतनी बनेगी जो रेयर है।
जो रेयर है वो आंसर है, बस ये डबल इन्वर्टेड कॉमा में दिमाग में फिट कर लो। टू सेवन टाइम्स आया है, फाइव नाइन टाइम्स आया है, उसमें से रेयर कौन है? मतलब हमारे पास ज़्यादा पॉपुलेशन टू की है या फाइव की है? ज़्यादा पॉपुलेशन फाइव की है, यानी रेयर कौन है? रेयर टू है। तो वो जितनी बार आया है वो आंसर है। हो सकता है किसी एक्सप्रेशन में फाइव कम टाइम्स आए, टू भर भर के आए, तब हम क्या बोलेंगे? फाइव जितनी बार आया है वो आंसर है। इस वाले एक्सप्रेशन में फाइव ज़्यादा आया है, टू कम आया है, तो जो कम आया है वो आंसर है, जो रेयर है वो आंसर है। ठीक है, तो यार रेयर कौन है? टू। इन दोनों में सबसे कम कौन आया है? टू। तो उसका जो भी नंबर है वो आंसर है गाइस। तो मैक्सिमम पेयर हम इतनी बना सकते हैं। चमका गाइस, तो ये है रैंडम सीरीज, ये है रैंडम सीरीज। ऐसे कुछ भी आ जाए अब आपको fifteen, eight, sixteen, twenty and forty, ठीक है। अगर आपको इसमें काउंट करना है तो फिर से आप क्या करोगे, यहाँ फिफ्टीन, फिफ्टीन मतलब क्या? फाइव इंटू थ्री, एट मतलब टू क्यूब, सिक्सटीन मतलब two raise to four, twenty मतलब क्या होता है? टू स्क्वायर इंटू फाइव। देखो टू स्क्वायर मतलब क्या? फोर, फोर इंटू फाइव, दोनों प्राइम फैक्टर है। एंड फोर्टी मतलब क्या होता है? Two cube into five, two cube into five, two cube यानी एट इंटू फाइव, देखो बराबर फोर्टी आया। तो ये फोर्टी हुआ, ये ट्वेंटी हुआ, ये सिक्सटीन, एट, फिफ्टीन। अब इसमें टू काउंट कर लो, टू देखो तीन, तीन और चार सात, सात और दो नौ, नौ और तीन बारह, ट्वेल्व टाइम्स। फाइव काउंट कर लो, फाइव आया है एक बार, फाइव आया है दो बार, फाइव आया है तीन बार। मैंने क्या कहा, जो रेयर है वो आंसर है। मैक्सिमम भले ही टू भर भर के हमारे पास, लेकिन फाइव सिर्फ थ्री टाइम्स ही है। ट्वेल्व बॉयज़ के बायोडेटा, थ्री गर्ल्स के बायोडेटा, शादियाँ कितनी होगी? तीन। उसी तरह twelve two three times five है, तो मैक्सिमम पेयर कितनी बनेगी? तीन। जो रेयर है वो आंसर। तो इस बार रेयर कौन है? फाइव। कितनी बार है? थ्री। तो नंबर ऑफ जीरोस में क्या बोल दूंगा? नंबर ऑफ जीरोस बोल दूंगा थ्री। लास्ट टाइम कम नंबर टू का था तो इसलिए जितनी बार वो आया था उतना हमने आंसर बोला। इस बार कम नंबर फाइव का है तो जितनी बार वो आया है वो हमारा आंसर है। That's it. तो गाइज ये है एक रैंडम सीरीज का एग्जाम्पल। अब हम देखते हैं सिस्टमेटिक सीरीज। सिस्टमेटिक सीरीज में भी सबसे फेमस है फैक्टोरियल सीरीज, तो मैं उसी से शुरुआत करता हूँ। और ये जो फैक्टोरियल सीरीज मैं बता रहा हूँ ना आपको, अब उसी से आप हमारे लेक्चर, आज के लेक्चर का जो दूसरा कंसेप्ट है मैक्सिमम पावर थ्योरम, वो भी आप समझ जाओगे। वो मैं बात तब करूँगा कुछ क्वेश्चंस देखने के बाद, लेकिन बिल्कुल यही थीम रहेगी। तो गाइज अगेन आते हैं हम number of trailing zeros में जब सिस्टमेटिक सीरीज हो, तो मैं मानता हूँ कि मान लो चलो 124 फैक्टोरियल क्वेश्चन आपको बोल रहा है वन, जैसे फाइव फैक्टोरियल में देख लो गाइज, फाइव फैक्टोरियल यानी फाइव इंटू फोर, अभी मैंने बताया फैक्टोरियल मतलब उस नंबर का डिसेंडिंग में मल्टीप्लिकेशन टिल वन, यानी कितना आया 120। फोर फैक्टोरियल देख लो, four into three into two into one, twenty four. उसी तरह आपको यहाँ पे नंबर क्या दिया है 124 फैक्टोरियल, यानी 124 इंटू one twenty three into one twenty two, ऐसे करते करते वन तक। और इसमें आपको नंबर ऑफ जीरो ढूंढना है। तो गाइस जो हमें अभी रैंडम सीरीज हमने देखी थी उसमें हमने कैसे किया था, हर नंबर को फैक्टराइज किया, फैक्टराइज किया, फैक्टराइज किया, फिर टू कितनी बार देखा, फाइव कितनी बार देखा, और जो कम है वो आंसर दे दिया, जो रेयर है वो आंसर है।
बट यहाँ पे ये करना क्या इफेक्टिव रहेगा? रैंडम सीरीज में गिने चुने नंबर थे, छः सात आठ नंबर, यहाँ देखो कितने नंबर है, और ये तो सिर्फ थ्री डिजिट का फैक्टोरियल है। आप कभी-कभी देखते हो फोर डिजिट का भी फैक्टोरियल आता है। तो क्या इतना सबको करना, प्राइम फैक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करना, फैक्टराइज करना पॉसिबल है? टाइम इफेक्टिव है? नहीं। तो फिर क्या ट्रिक है? तो गाइज याद रहे, याद रहे सिस्टमेटिक सीरीज में फैक्टराइज करने की ज़रूरत है ही नहीं। थीम वही है, जीरो को क्रिएट किसने किया? टू इंटू फाइव में, टू इंटू फाइव ने। तो हमें नंबर ऑफ जीरोज अगर काउंट करना है तो हमें टू इंटू फाइव की पेयर ही काउंट करनी है। लेकिन दोस्तों टू इंटू फाइव में जो कम है वो आंसर है, जो रेयर है वो आंसर है, मैंने आपसे कहा था बराबर। रैंडम सीरीज में हमने दो एग्जाम्पल देखे, एक बार टू रेयर था तो उस वो जितनी बार है वो आंसर बना, फिर सेकंड एग्जाम्पल में इस वाले में फाइव रेयर था तो फाइव जितनी बार है वो आंसर बना। बट सिस्टमेटिक, ये रैंडम की बात हुई, मैंने कहा ना सिस्टमेटिक इससे भी आसान है। क्यों? क्योंकि सिस्टमेटिक सीरीज में फाइव ही रेयर होता है, सिस्टमेटिक सीरीज में फाइव ही सबसे कम बार आता है। सबसे कम बार कौन आता है? फाइव। आप चाहे तो अपने आंखों के सामने दो एग्जाम्पल देख लो। फोर फैक्टोरियल में मुझे बताओ फाइव कितनी बार आया? एक बार भी नहीं, एक बार भी नहीं। हालांकि टू देखो यहाँ पे आ गया, टू देखो यहाँ पे आ गया, क्योंकि फोर मतलब भी क्या होता है टू स्क्वायर, फाइव एक बार भी नहीं आया। तो गाइज यहाँ पे टू कितनी बार आ गया? यहाँ पे दो बार आया, फोर स्क्वायर मतलब दो बार, और यहाँ पे एक बार, थ्री टाइम्स। और फाइव कितनी बार आया? जीरो टाइम। और इसलिए देखो यहाँ पे एक भी जीरो बना। फोर फैक्टोरियल का जो आंसर है ट्वेंटी फोर, उसमें एक भी जीरो है नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ फाइव इंटू टू की एक भी पेयर नहीं बन रही। टू भले ही काफी हमारे पास, फाइव एक बार भी नहीं है। तो याद रहे सिस्टमेटिक सीरीज में, फैक्टोरियल सीरीज में फाइव ही रेयर रहेगा, फैक्टोरियल सीरीज में फाइव ही रेयर रहेगा, तो जो रेयर है वही आंसर है। तो हम टू निकालने में टाइम वेस्ट कर ही क्यों रहे हैं? रैंडम में हमें टू और फाइव दोनों काउंट करना पड़ता है, बाकी प्राइम फैक्टर तो छोड़ ही दो, यहाँ पर भी बाकी प्राइम फैक्टर छोड़ ही दो, लेकिन यहाँ सिर्फ फाइव काउंट करो। फैक्टोरियल सीरीज में आप देख रहे हो टू हमारे पास भर भर के आता है, फाइव हमारे पास देखो फोर फैक्टोरियल में एक भी नहीं आया, टू हालांकि तीन बार आ गए। फाइव फैक्टोरियल में देखो, फाइव फैक्टोरियल में पहली एंट्री हुई है फाइव की, फाइव फैक्टोरियल में फाइव कितनी बार आया है? बस एक बार, लेकिन टू कितनी बार आया है? यहाँ पे दो बार और यहाँ पे एक बार, थ्री टाइम्स, है ना। फोर यानी टू स्क्वायर और ये टू। तो इसलिए देखो यहाँ पे एक फाइव है, थ्री टूज है, तो हमारे पास फाइव इंटू टू की कितनी पेयर बनेगी? वन ही बनेगी। जो रेयर है वो आंसर, रेयर कौन है? फाइव। और इसलिए देखो यहाँ पे एक ही जीरो आया, यहाँ trailing zeros कितने आखिरी में? वन। सेम है गाइस, उसी तरह आप एट फैक्टोरियल देख लो, एट फैक्टोरियल यानी eight into seven into six, six मतलब भी क्या होता है? Two into three into five into four into three into two into one. पता है एट फैक्टोरियल क्या होता है? चालीस हज़ार तीन सौ बीस।
एट फैक्टोरियल यानी एट इंटू सेवन इंटू ये एट है, टू क्यूब मैंने डायरेक्ट फैक्टराइज किया है, seven six five four three two one, तो चालीस हज़ार तीन सौ बीस आता है। बट इसमें अगर मैं आपको टू बोलूँ कितने बार है, तो देखो यहाँ पे तीन बार, फिर यहाँ पे एक बार चार, यहाँ पे दो छः, यहाँ पे एक सात, सेवन टाइम्स। फाइव कितनी बार है, फाइव सिर्फ एक बार है, वन टाइम। तो सिस्टमेटिक फैक्टोरियल सीरीज में टू हमारे पास भर भर के होते हैं गाइस। देखो यहाँ पे ऑलरेडी ज़्यादा थे, यहाँ पे भी ऑलरेडी थ्री टू ही ज़्यादा थे, यहाँ पर भी देखो कितना बड़ा डिफरेंस आया, फाइव सिर्फ एक बार है, टू हालांकि कितनी बार आ गए, सात बार। तो रेयर सिर्फ फाइव होता है, यानी जो फाइव का नंबर आएगा वही आंसर होगा, तो फाइव ही काउंट करो ना, टू क्यों निकाल रहे हो। यहाँ पर भी देख लो तो मैक्सिमम कितनी पेयर बनेगी टू इंटू फाइव की, एक, और इसलिए आखिरी में एक ही जीरो है। मैंने आपसे कहा ये बीच में जो जीरो आता है ये ट्रेलिंग में काउंट नहीं होता है, क्योंकि एक डिसकंटिन्यूटी हो गई ना, कंटिन्यूटी ब्रेक हो गई। trailing zeros मतलब लास्ट वाले, ये मैं पहले क्लियर कर चुका हूँ। तो गाइज सो बात की एक बात, यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, फैक्टोरियल सीरीज में आपको सिर्फ फाइव काउंट करना है। और अब फाइव काउंट करने की मैं आपको तरीका बताता हूँ, ट्रिक बताता हूँ। तो वन ट्वेंटी फोर फैक्टोरियल हमारा एग्जाम्पल है, हम इसको सबको तो फैक्टराइज नहीं करने वाले, तो अब और करने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि हमें सिर्फ यहाँ पे फाइव काउंट करना है, टू तो भर भर के है। तो गाइज अब फाइव काउंट करने का तरीका देखो, और ये जो तरीका है ना ये अब आपको मैक्सिमम पावर वाले क्वेश्चन में भी काम आएगा। तो यहाँ पे अब हर एक नंबर का बस जो सर फाइव से डिविजिबल है, वन ट्वेंटी, वन फिफ्टीन, एक सौ दस, नाइन्टी फाइव, हंड्रेड, बस उन्हीं को फैक्टराइज करें, नहीं, वो भी बहुत लंबा हो जाएगा। फाइव को काउंट करने की कि वन ट्वेंटी फोर फैक्टोरियल में फाइव कितना है, ये काउंट करने की एक सिंपल सी ट्रिक है। जो भी फैक्टोरियल नंबर है, सुनना, जो भी फैक्टोरियल नंबर है उसको फाइव के असेंडिंग पावर से डिवाइड करना शुरू करो। जैसे one twenty four divide by five raise to one plus one twenty four divide by five square plus, यहाँ पे रुक जाओ। तो क्यों रुक जाओ, दो बार ही लेना होता है? नहीं, आपको तब तक लेना होता है जब तक denominator is lower than numerator. I repeat, आपको ये तब तक लेना होता है जब तक denominator is lower than numerator. जैसे फाइव रेस टू वन क्या होता है, फाइव, तो डिनोमिनेटर फाइव है जो कि लोअर देन न्यूमरेटर है। फाइव स्क्वायर क्या होता है, पच्चीस, तो पच्चीस लोअर देन डिनोमिनेटर न्यूमरेटर है। बट अगर मैं आगे फाइव क्यूब ले लूँ तो फाइव क्यूब क्या होता है गाइस, वन ट्वेंटी फाइव। तो वन ट्वेंटी फाइव क्या लोअर देन न्यूमरेटर है वन ट्वेंटी फोर से? नहीं, one twenty five is not lower than one twenty four, तो ये लेके कोई मतलब नहीं है। क्यों मतलब नहीं, मैं आगे बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो वहां तक लो जब तक denominator is less than numerator. Now guys अब करना क्या है, अब सिंपली डिवाइड करना है। जैसे one twenty four upon five plus one twenty four upon twenty five. अब मुझे बताओ जब मैं इसको डिवाइड करूंगा आंसर क्या आएगा, टू है ना, फिर four, twenty four point something, but point something को मारो गोली।
हमें डेसिमल नहीं लेना है, हमें सिर्फ इंटीजर लेना है। अच्छा आप सोचोगे अगर मान लो सर 24.99 आए तो, तो क्या हम उसको बड़ा दिल करके 25 रख सकते हैं? बड़ा दिल मत करना, क्योंकि एग्जामिनर का इतना बड़ा दिल नहीं होगा, वो आपको गलत दे देगा। ये ट्रिक समझो, मैं राउंड अप करने नहीं बोल रहा हूँ। हाँ अगर 24.99 है तो हम उसको राउंड अप करके या नियरली इक्वल टू 25 लिख सकते हैं, बट मैं आपको यहाँ राउंड अप करने नहीं बोल रहा हूँ। 24 पॉइंट जो भी समथिंग हो, है ना, 124 अपॉन फाइव क्या हो रहा है, 24 पॉइंट समथिंग, वो जो भी समथिंग हो उसको पूरा इग्नोर करो, सिर्फ इंटीजर लिखो। वो जो भी समथिंग हो, कितना भी बड़ा समथिंग हो, उसको इग्नोर करो, सिर्फ इंटीजर लिखो 24। सेम यहाँ पे 25 फोर ज़ार हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ार कितना होता है, 125 है ना, तो ये तो सिर्फ 4 पॉइंट समथिंग आ रहा है, तो ये 24 पॉइंट समथिंग हमने 24 लिखा है, 4 पॉइंट समथिंग हम 4 लिखेंगे, that's it. So this is the answer guys, 28 is the answer. अच्छा आप में से अगर कोई ये ले भी लेता, ये ले भी लेता, मतलब 124 अपॉन 125, तो ये डिवीजन क्या आती, 0 पॉइंट समथिंग, तो हम क्या लिखते, सिर्फ 0 ही लिखते हैं ना। तो यहाँ पे 24 पॉइंट समथिंग 24 लिखा, यहाँ 4 पॉइंट समथिंग 4 लिखा, यहाँ 0 पॉइंट समथिंग हम 0 लिखते, तो उससे आंसर रत्ती भर भी बदलता नहीं बदलता, सिर्फ टाइम वेस्ट होता। तो आपको इसलिए ये लेने से कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि ये 0 पॉइंट समथिंग डिनोमिनेटर अगर ग्रेटर देन न्यूमरेटर है, ग्रेटर, तो 0 पॉइंट समथिंग ही देगा, और हमें पॉइंट समथिंग तो लेना ही नहीं, सिर्फ 0 लेना है, तो 0 ऐड करने से क्या फ़ायदा। इसलिए ये प्रोसेस कहाँ तक लो, तब तक जब तक denominator is less than numerator. और एक बार ऐसा आपको मिल जावे तो फिर उसके बाद क्या करना है, उसके बाद बस डिवाइड करो और इंटीजर पार्ट को पकड़ो, फिर अगले इसमें डिवाइड करो, इंटीजर पार्ट को पकड़ो, ठीक है। तो इसका इंटीजर 24, इसका इंटीजर 4, आगे लेने की जरूरत नहीं थी क्योंकि डिनोमिनेटर बड़ा था, है ना। और लास्ट में इनको ऐड कर दो, वो आंसर है गाइस, वो आंसर है। तो आप घर पे फ्री टाइम में कभी भी ट्राई कर लेना, नहीं करोगे मेरे को पता है, बट 124 फैक्टोरियल एक बार पक्का निकाल के देखना, नहीं निकालोगे, निकालना भी मत, उससे तो पढ़ाई में टाइम यूटिलाइज करो। वो जो भी आएगा ना, जो भी I don't know क्या आएगा, बहुत बड़ा आएगा, लेकिन उसमें लास्ट में trailing zeros, number of zeros आखिरी में पक्का 28 रहेंगे, ना उससे एक कम ना उससे एक ज़्यादा। टेस्टेड एंड प्रूवन ट्रिक। क्योंकि पता है 124 फैक्टोरियल में 5 को अगर मैं 5 के जो मल्टीपल्स हैं उनको फैक्टराइज करूँ तो 5 मेरे को कितनी बार मिलते हैं, 28। 5 मेरे को मिलते हैं 28 टाइम्स। 2 कितनी बार मिलते हैं, बहुत बार, लेकिन 0 कौन देता है, 2 इंटू फाइव की पेयर, तो जो रेयर है वो आंसर है, तो रेयर 5 है। सिस्टमेटिक फैक्टोरियल सीरीज में रेयर हमेशा 5 होगा, तो बस 5 काउंट करो, इसलिए हम 5 काउंट करने का ये रूल है। 5 काउंट करना है इसलिए 5 की पावर ले रहे हैं, हाँ? हमेशा 5 की पावर ही लेना क्योंकि हमें 5 काउंट करना है। रैंडम सीरीज में सब फैक्टर, रैंडम सीरीज में नंबर हार्डली होंगे, लेकिन सबको फैक्टराइज करो और फिर जो रेयर है वो आंसर बोलो, लेकिन सिस्टमेटिक सीरीज में बस 5 काउंट करो इस मेथड से। चलो एक एग्जांपल और देखेंगे और फिर हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे। गाइस अगर मान लो वन थ्री टू ज़ीरो फैक्टोरियल है, क्या करोगे? सेम फैक्टोरियल है मतलब सिस्टमेटिक, उसमें बस फाइव काउंट करना है, तो फाइव की असेंडिंग पावर से डिवाइड करो। असेंडिंग पावर मतलब फाइव रेस टू वन, शुरुआत हमेशा रेस टू वन से, जीरो से नहीं। फिर उसके बाद तब तक करते रहो जब तक denominator is less than numerator. Five cube यानी वन ट्वेंटी फाइव होता है, चलने दो। फाइव रेस टू फोर यानी सिक्स ट्वेंटी फाइव होता है, चलने दो। लेकिन फाइव रेस टू फाइव होता है three one two five. Five raise to five कितना होता है? थ्री वन टू फाइव, यानी ये कितना आने वाला है? जीरो पॉइंट समथिंग। डिनोमिनेटर बढ़ा जा रहा है, छोड़ दो। तो यहाँ तक करना है बस आपको। फाइव रेस टू वन मतलब ये अगर मैं डिवाइड कर लूँ, फाइव रेस टू वन यानी फाइव होता है। अब डायरेक्ट अब ट्वेंटी फाइव लिखो, आपको एग्जाम में ये सब लिखने की जरूरत नहीं, सीधा वैल्यू लिखो। One three two zero five cube होता है एक सौ पच्चीस एंड सिक्स ट्वेंटी फाइव, यहाँ तक चलेगा क्योंकि डिनोमिनेटर छोटा है देन न्यूमरेटर, ये नहीं चलेगा। बस गाइज अब कर लो, अब कर लो। अगर मैं इसको डिवाइड कर लूँ तो ये कितना आया? Five two ज़ार फाइव सिक्स ज़ार फाइव फोर ज़ार two sixty four, exact point something नहीं आया। अगर पॉइंट समथिंग आता तो भी हम छोड़ते। और ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ार वन ट्वेंटी फाइव, फिर सेवन पे जीरो लिया, ट्वेंटी फाइव टू ज़ार फिफ्टी टू पॉइंट समथिंग आ रहा है, पॉइंट समथिंग छोड़ दो। वन ट्वेंटी फाइव ये आ रहा है एट टेन टाइम्स, क्योंकि देखो वन ट्वेंटी फाइव का टेन टाइम्स कितना होता है? One two five zero, one two five zero है ना, इसका टेन टाइम्स। और इसमें अगर मैं एक वन ट्वेंटी फाइव और ऐड कर दूँ तो ये कितना आ रहा है? वन थ्री सेवन फाइव, जो कि वन थ्री टू जीरो से बड़ा है, है ना। तो ये आंसर क्या आ रहा है? वन ट्वेंटी फाइव को अगर मैं सॉरी वन थ्री टू जीरो को वन ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करूँ तो आंसर आ रहा है टेन पॉइंट समथिंग, चाहे तो चेक कर लेना, टेन पॉइंट समथिंग, इलेवन नहीं आ रहा है क्योंकि इलेवन से वो नंबर बड़ा हो रहा है, है ना। टेन पॉइंट समथिंग आ रहा है, कैलकुलेटर से चेक कर लेना, लेकिन अगेन पॉइंट समथिंग को हम छोड़ देते हैं। एंड सिक्स ट्वेंटी फाइव का डबल वन टू फाइव जीरो, तो यस टू पॉइंट समथिंग आ रहा है। ये डिवीजन टू पॉइंट समथिंग है, टू लिखा, ये टेन पॉइंट समथिंग है, टेन लिखा है, फिफ्टी टू पॉइंट समथिंग है, फिफ्टी टू लिखा है, ये एग्जैक्ट टू सिक्सटी फोर है, तो एग्जैक्ट है तो एग्जैक्ट ही लिखो। तो बस इसको ऐड कर लो गाइस, तो ये एडिशन कितना हो, दो चार चार आठ, फिर उसके बाद one five six twelve and three, three twenty eight. ये आंसर क्या आएगा इस थ्री ट्वेंटी एट। मतलब अगर आप वन थ्री टू जीरो को मल्टीप्लाई करो कब तक, जब तक वन नहीं आ जाता, one three two zero, one three one nine, जब तक वन नहीं आ जाता तो पता नहीं आंसर जो आए, लेकिन आखिरी में three twenty eight zero trailing zeros रह गए। ठीक है guys, so this is all about the trailing zeros concept. और इसी के साथ साथ मैक्सिमम पावर थ्योरम का भी एक कंसेप्ट ट्रिक आपका हो गया है, वो कैसे हुआ है वो मैं आपको तब बताऊंगा जब मैं स्टार्ट करूंगा। पहले इसके कुछ चुनिंदा क्वेश्चन हम कर लेते फटाफट, आ जाओ। तो find the number of consecutive zero, consecutive zero भी बोला जाता है इसको, तो कंफ्यूज नहीं होना है। उसने अगर ट्रेलिंग जीरो के जगह कंसेक्यूटिव जीरो बोल दिया है, number of zeros at end बोल दिया है, तो सबका मीनिंग सेम है। Seventy two factorial, again factorial series मतलब सिस्टमेटिक सीरीज, और उसके लिए सिर्फ क्या काउंट करना है, फाइव। तो तब तक डिवाइड करो फाइव के ascending raise to one raise to two, जब तक डिनोमिनेटर छोटा है न्यूमरेटर से। बस यहाँ आगे जाओगे तो वन ट्वेंटी फाइव आएगा, तो न्यूमरेटर छोटा आ रहा है, डिनोमिनेटर बड़ा आ रहा है, तो वो छोड़ दो, कर लो फाइव, ये कितना आएगा फोर्टीन पॉइंट समथिंग, फोर्टीन पॉइंट समथिंग और ये कितना आ रहा है? टू पॉइंट समथिंग तो हमें आंसर क्या लेना है? सिक्सटीन पॉइंट समथिंग छोड़ देना है, सिक्सटीन इज़ द आंसर. तो सेवेंटी टू फैक्टोरियल को मल्टीप्लाई करो, आखिरी में आपको सोलह trailing zeros मिलेंगे। Come on guys, find number of consecutive zeros at the end of hundred factorial and two hundred factorial, लेकिन दोनों का एडिशन है। Hundred factorial and two hundred factorial, इसमें क्या किया है, एडिशन पहले तो करना है। सिंगल सेवेंटी टू फैक्टोरियल का आपने निकाल लिया, लेकिन अब दो फैक्टोरियल, हालांकि दोनों सिस्टमेटिक है, लेकिन दोनों का एडिशन होने के बाद trailing zeros कितने क्वेश्चन पूछ रहा है। तो यार ये क्वेश्चन लेने से पहले मैं आपका एक बेसिक सा कंसेप्ट क्लियर करूं कि जब भी, भी दो फैक्टोरियल सीरीज में एडिशन हो तो करना क्या होता है। Number of trailing zero, majority student पता है क्या करते हैं, मेजोरिटी स्टूडेंट इसके नंबर ऑफ trailing zeros निकालते हैं, इसके नंबर ऑफ trailing zeros निकालते हैं और यहाँ पे एडिशन इसलिए ऐड कर देते हैं। मान लो हंड्रेड फैक्टोरियल में बीस आए और, अ, टू हंड्रेड फैक्टोरियल में तीस आए, तो इन दोनों को ऐड कर देते हैं। गलत है ये। क्यों गलत है, मैं एक सिंपल से एग्जांपल से आपको बताता हूँ, ध्यान देना गाइस। मुझे बताओ, अगर एक नंबर है मेरे पास ये two five three two zero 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 zero, और इसमें नंबर ऑफ जीरो कितने, एक दो तीन चार पाँच छः है ना, और इसमें मैं एक नंबर ऐड कर रहा हूँ, कौन सा number, one three two five seven zero zero zero. Guys बिल्कुल ये सेम एग्जाम्पल हुआ, सिर्फ ये फैक्टोरियल सीरीज फॉर्म में ये मैंने डायरेक्ट आपको वैल्यू दिया है। तो आपने जैसे सोचा था कि पहले हंड्रेड फैक्टोरियल में नंबर ऑफ जीरोस निकालेंगे, यानी फर्स्ट नंबर के, तो देखो फर्स्ट नंबर के नंबर ऑफ जीरो मान लो यहाँ पे कितने हैं, सिक्स। फर्स्ट नंबर के नंबर ऑफ जीरो है सिक्स, सेकंड नंबर के नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं, सेकंड नंबर में number of zeros trailing zeros कितने हैं, थ्री, है ना। तो फर्स्ट और सेकंड नंबर के trailing zeros आपको पता चल गए गाइज, लेकिन क्वेश्चन ने ना ही फर्स्ट नंबर के ट्रेलिंग जीरो पूछे ना ही सेकंड नंबर के, पूछा है इन दोनों के एडिशन के। तो पहले तो फर्स्ट के आपको दिख रहे हैं, सेकंड के आपको दिख रहे हैं, मैं आपका ये मिसकंसेप्ट दूर कर रहा हूँ कि क्या वाकई में अब इसके नंबर ऑफ जीरो इसके नंबर ऑफ जीरो दोनों को ऐड कर देना चाहिए, यानी कि नाइन आंसर बोलना चाहिए, नहीं, क्योंकि क्वेश्चन ने इन दोनों के एडिशन से जो आंसर आने वाला है उसके ट्रेलिंग जीरो पूछे, तो एडिशन कर लो। देखो एडिशन क्या है, zero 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 seven, zero plus five five, zero plus two two, five, three plus one four और फाइव टू एज it is. तो गाइज क्वेश्चन ना ही आपको इसके trailing zeros पूछ रहा है ना ही इसके पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है इन दोनों के एडिशन से आने वाले वैल्यू के, यानी इसके। तो इसमें नंबर ऑफ trailing zeros कितने आया, एक दो तीन, तीन ही आया। मतलब आप में से जो सोच रहा था कि दोनों की जीरोस को ऐड कर देंगे, गलत।
तो ये एडिशन का बेसिक रूल है गाइस कि जब फर्स्ट में सिक्स ज़ीरो है, सेकंड में थ्री ज़ीरो है, जब दोनों को ऐड करोगे तो आखिरी में उतने ही ज़ीरो रहेंगे जो कम है। तो इन दोनों में से जो नंबर ऑफ ज़ीरो कम है, पता है एडिशन में वही रहने वाले हैं, क्योंकि बचे हुए जगह मान लो यहाँ ज़ीरो था लेकिन यहाँ पे एक डिजिट ऐड हो जाएगा ना तो ये सेवन बन जाएगा, यहाँ ज़ीरो था लेकिन यहाँ पे एक डिजिट ऐड हो गया, ये फाइव बन जाएगा। बस इनकी जुगलबंदी zero plus zero zero, zero plus zero zero, zero plus zero zero, इसलिए तीन ज़ीरो रहे। यानी जो कम नंबर ऑफ जीरोज होते हैं उतना ही आंसर होता है। तो यहाँ पर कम नंबर ऑफ जीरो किसमें रहेंगे तो बच्चा भी बता देगा हंड्रेड फैक्टोरियल में जो छोटा है उसमें कम जीरोस होंगे, जो बड़ा फैक्टोरियल है उसमें ज़्यादा होंगे। चाहे तो चेक कर लो, चाहे तो चेक कर लो, देख लो hundred factorial, again hundred factorial में नंबर ऑफ जीरोस आप कैसे निकालोगे, तो hundred upon five plus hundred upon twenty five, बस यहीं पे रुक जाओ क्योंकि अपॉन वन ट्वेंटी फाइव आएगा, कोई मतलब नहीं, जीरो पॉइंट समथिंग। तो ये कितना आया ट्वेंटी, ये कितना आया फोर, ट्वेंटी फोर। अगर आप टू हंड्रेड फैक्टोरियल का निकालो तो कैसे निकालोगे, two hundred upon five, two hundred upon twenty five, आगे जा सकते हैं two hundred upon one twenty five, आगे रुक जाओ क्योंकि आगे सिक्स ट्वेंटी फाइव आएगा, छोड़ दो। तो ये कितना आया फोर्टी, ये कितना आया एट, ये कितना आया one point something, one point something यानी वन। तो हंड्रेड फैक्टोरियल में नंबर ऑफ जीरोस कितने ट्वेंटी फोर, टू हंड्रेड फैक्टोरियल में नंबर ऑफ जीरोस कितने फोर्टी नाइन। बट क्वेश्चन ने ना ही हंड्रेड फैक्टोरियल के पूछे ना ही टू हंड्रेड, क्वेश्चन इन दोनों के एडिशन के पूछे। तो गाइस पता है आपको टू हंड्रेड फैक्टोरियल में कोई तो बड़ा सा नंबर आएगा और forty nine times zero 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 रहेंगे। हंड्रेड फैक्टोरियल में कोई तो एक नंबर आएगा और सिर्फ twenty four times zero zero रहेंगे। तो जब मैं दोनों को ऐड करूंगा तो सिर्फ इनकी जुगलबंदी होगी ना, ट्वेंटी फोर टाइम जीरो आएंगे। आगे यहाँ पे भले ही जीरो है बट यहाँ पे एक नंबर है non zero non zero digit, यहाँ पे भले ही जीरो है, यहाँ नॉन जीरो डिजिट है, तो दोनों की एडिशन जीरो हटा देगी। तो इसलिए ऐसे केस में गाइस जहाँ पे दो या दो से ज़्यादा नंबर का एडिशन है तो नंबर ऑफ जीरोस कितने होते हैं, नंबर ऑफ जीरोस वो होते हैं जो छोटे वाले फैक्टोरियल के हैं। तो इन दोनों में छोटा कौन है, हंड्रेड फैक्टोरियल, उसका जो आंसर है वही आंसर ट्वेंटी फोर। और वो मैंने आपको सिंपल से एग्जांपल से जस्ट बताया था, एक में सिक्स जीरो थे, एक नंबर में थ्री जीरो थे, बट दोनों को आपके सामने मैंने ऐड किया तो लास्ट में जो आंसर बना एडिशन का उसमें तीन ही जीरो थे, यानी जो छोटे वाले नंबर के जीरोज होते हैं वही आंसर में आते हैं। तो जब ऐसे दो या दो से ज़्यादा भी नंबर दिए तो टाइम वेस्ट मत करना। आपको अगर दिख रहा है दो नंबर में या दो से ज़्यादा नंबर में एडिशन है तो जो सबसे छोटा फैक्टोरियल नंबर है उसके ही जीरोस निकाल लेना, वही आंसर रहने वाला है। बड़ा निकाल के टाइम वेस्ट मत करना। बड़े के फोर्टी नाइन आए, छोटे के ट्वेंटी फोर, बट जब ऐड करेंगे आंसर ट्वेंटी फोर ही आएगा। एडिशन में आंसर वही आता है जो छोटे वाले की जीरोस है, ठीक है। तो yes guys twenty four is the answer. Majority student ने दोनों को ऐड करके सेवेंटी थ्री सोचा होगा, नहीं, सेवेंटी थ्री कहाँ आएगा, सेवेंटी थ्री यहाँ आएगा, जहां पे उन्हीं हंड्रेड फैक्टोरियल और टू हंड्रेड फैक्टोरियल में क्या है, तो हंड्रेड फैक्टोरियल में अभी आपने देखा नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं ट्वेंटी फोर, टू हंड्रेड फैक्टोरियल में अभी आपने देखा नंबर ऑफ जीरोस कितने थे फोर्टी नाइन।
बराबर। लेकिन इस बार इनके बीच में मल्टीप्लिकेशन है, तो मल्टीप्लिकेशन का भी मैं आपको एक रूल बता दूं, आप, आप ही मुझे बता दो आप मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हो। मान लो two eight five zero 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 into one thousand है, मुझे बताओ इसके लिए कभी भी आपको कैलकुलेटर की जरूरत पड़ती है? नहीं। आप सीधा क्या करते हो, वन थाउजेंड ही ना, तो two eighty five as it is और बस जीरो काउंट कर लेते हो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और सात जीरो यहाँ पे लाइन से लगा देते हो गाइस। यानी मल्टीप्लिकेशन में आप जीरो को ऐड करते हो। आप ऐसा नहीं कर रहे हो कि फर्स्ट नंबर में नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं चार, सेकंड नंबर में नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं तीन, तो फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, तो टू एटी फाइव के आगे बारह जीरो लगा दो। ऐसा कर रहे हो आप? नहीं। आप कॉमन सेंस से सोचो कि डे टू डे लाइफ में जब ऐसा कोई कैलकुलेशन आपके पास आता है जहाँ पे दो नंबर में मल्टीप्लिकेशन है, मान लो ये दो नंबर, तो आप सिंपली इसका आंसर, इसके लिए तो कैलकुलेटर भी जरूरत नहीं क्योंकि थाउजेंड हंड्रेड अगर ये सब चीज़ें तो आप सीधा टू एटी फाइव लिखते हो और क्या करते हो, इसके चार जीरो इसके तीन जीरो ऐड करके चिपका देते हो, मल्टीप्लाई नहीं करते आप। तो गाइस जब अभी सौ बात की एक बात, जब दो नंबर में एडिशन हो तो सबको निकालने की जरूरत नहीं, जो छोटा फैक्टोरियल है उसको निकालो, उसका जो आंसर वही आंसर रहेगा एडिशन में। लेकिन मल्टीप्लिकेशन में क्या करो, दोनों को निकालो और ऐड करो। तो जिनको 73 आंसर पिछले क्वेश्चन में लगा था वो एक्चुअल में इस क्वेश्चन का आंसर है, क्योंकि फर्स्ट में नंबर ऑफ जीरोस है 24, मतलब ये नंबर कुछ तो रहेगा आखिरी में 24 जीरो इंटू सेकंड में ये नंबर कुछ तो रहेगा आखिरी में 49 जीरो। लेकिन जब दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो सिंपली इसके जीरो और इसके जीरो, इन दोनों का नॉन जीरो नंबर का जो भी मल्टीप्लिकेशन आएगा उसके बाद इन दोनों के जीरो को ऐड करके आप लाइन से लगा दोगे। जैसे कि यहाँ पे किया 285 इंटू वन आया 285 और ये चार और तीन सात जीरो लाइन से लगा दिए। तो इसके आंसर में, मल्टीप्लिकेशन के आंसर में नंबर ऑफ trailing zeros, ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन नहीं आया है फोर इंटू थ्री का, इसमें फोर इसके थ्री, तो मल्टीप्लिकेशन ट्वेल्व नहीं, इन दोनों का एडिशन आया। तो वही हमने किया, यहाँ पे 24, यहाँ पे 49, लेकिन अगर मल्टीप्ली अगर एडिशन होता है इनके बीच में तो क्या करते हैं 24 आंसर बोल देते, लेकिन अगर मल्टीप्लिकेशन है तो दोनों का जो एडिशन है उतने trailing zeros रहेंगे लास्ट में 73। और अगर आपको ये चमक गया होगा गाइस तो this question is for homework, ये क्वेश्चन होमवर्क में सॉल्व करो एंड आंसर बताओ, ठीक है। Next question, find the number of consecutive zeros at the end of. अब यहाँ पे सीरीज देख के आपको क्लियर हो रही है, कोई भी नंबर कभी भी आ रहा है, यानी क्या हुआ ये रैंडम सीरीज, और रैंडम सीरीज में टू और फाइव दोनों काउंट करना होगा, यानी यहाँ पे आपको फैक्टराइज करना होगा। तो टू और फाइव काउंट करो और जो रेयर आएगा वो आंसर आएगा, ठीक है। तो गाइस कम ऑन, 57, 57 तो मैं ओरली बता दूं, नाइनटीन इंटू थ्री होता है, नाइनटीन थ्री जार है ना, ना ही इसमें टू है ना ही फाइव है, मतलब ये नंबर देखे जाए तो कोई काम का नहीं, इररिलेवेंट है, क्योंकि हमें सिर्फ टू और फाइव काउंट करना है। तो ये हो गया 57। नाउ 60, 60 को अगर फैक्टराइज आप करो तो 60 मतलब होता क्या है, फिफ्टीन फोर ज़ार सिक्सटी, तो फोर यानी टू स्क्वायर, फिफ्टीन यानी थ्री इंटू फाइव, तो सिक्सटी को आप डायरेक्ट लिख सकते हो two square into three into five, ये हुआ सिक्सटी।
नेक्स्ट थर्टी, थर्टी मतलब क्या, two into five into three, fifteen into two ना, थर्टी यानी तो फिफ्टीन यानी थ्री इंटू फाइव, तो टू इंटू थ्री, चेक कर लो चाहे तो, कहीं भी डाउट आ रहा है चेक कर लो, two into three into five thirty मिलेगा, two square four, four into three twelve, twelve into five sixty ही मिलेगा। Now one five six two five guys ये होता है फाइव रेस टू सिक्स, चाहे तो चेक कर लो, one five six two five. अब यहाँ पे हमें क्लियर है कि फाइव है मतलब फाइव से तो पक्का डिवाइड होगा, थ्री से होगा नहीं होगा आगे समझ जाएगा, लेकिन फाइव से तो पक्का होगा। तो आया थ्री वन टू फाइव, फिर ये फाइव से होगा सिक्स ट्वेंटी फाइव, फिर ये फाइव से होगा वन ट्वेंटी फाइव, फाइव से होगा पच्चीस, फाइव से होगा फाइव और फाइव से होगा वन। देखो वन आ गया और एक दो तीन चार पाँच छः, तो कितने बार है फाइव, सिक्स टाइम्स, बराबर ना। उसके बाद four zero nine six guys, four zero nine six two raise to twelve होता है, two raise to ten one zero two four होता है, बच्चा बच्चा जानता है, नहीं जानते हो तो याद रख लो, ये बहुत जगह काम आता है। टू रेस टू टेन ये वन जीरो टू फोर होता है। इसको अगर मैं और एक टू से मल्टीप्लाई कर लूँ यानी टू जीरो इलेवन, तो ये कितना हो जाएगा, टू रेस टू टेन था, मैंने और एक टू से मल्टीप्लाई किया दोनों साइड में, तो इधर भी टू से मल्टीप्लाई किया ये टू रेस टू इलेवन बन गया, इधर भी टू से मल्टीप्लाई किया टू जीरो फोर एट बन गया। मैं इसको और एक बार टू टू से मल्टीप्लाई करता हूँ तो टू रेस टू ट्वेल्व हो गया ये, और ये कितना हो गया फोर जीरो नाइन सिक्स। तो देखो फोर जीरो नाइन सिक्स मतलब ही क्या, टू रेस टू ट्वेल्व। अगर आप ये फैक्टराइज से भी करते तो बराबर two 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 twelve times आता है ना, लेकिन आपको यहाँ two raise to ten one zero two four पता है तो यहाँ तक तो ठीक था। फोर जीरो नाइन सिक्स एक बार टू से मल्टीप्लाई किया टू रेस टू इलेवन ये बना, और एक बार टू से किया टू रेस टू ट्वेल्व वही बना, है ना। और गाइज उसके बाद six twenty five, six twenty five क्या होता है, five cube, sorry five raise to four, five raise to four. अब बचा क्या, eight seventy five, nine seventy five, तो एट सेवेंटी फाइव को कर लेंगे, five one three seven five seven jar five five jar, और फाइव से हो रहा है यस, थ्री फाइव और फाइव से हो रहा है यस, अब ये सेवन से हो रहा है। तो एट सेवेंटी फाइव मतलब कितना बना, यहाँ लिख लेता हूँ, five three times into seven one time, है ना। एंड लास्ट है guys nine seventy five, one nine five और फाइव से हो रहा है, फाइव थ्री ज़ार फाइव नाइन ज़ार। अब ये थ्री से हो रहा है, देखो थ्री से होना है तो आगे होगा ही, टेंशन नहीं है ना। तो हमने डायरेक्ट फाइव से शुरुआत की क्योंकि यहाँ यूनिट डिजिट फाइव को देखा, लेकिन आगे थर्टी नाइन थ्री से हो गया थर्टीन, और थर्टीन खुद एक प्राइम फैक्टर है, तो ये क्या बना five two times into three into thirteen, नहीं भी लिखा तो चलेगा, हमें सिर्फ फाइव और टू देखना है। तो गाइस सारे नंबर को फैक्टराइज हमने कर दिया है, fifty seven, sixty, thirty, one five six two five, four zero nine six, six twenty five, eight seventy five and nine seventy five. अब बस क्या कर लो, काउंट कर लो, टू कितने फाइव कितने। तो टू हमारे पास देखो कितने हैं, दो तीन, तीन और बारह पंद्रह, है ना। यहाँ पे दो और ये एक तीन, जिसकी कोई पावर नहीं वो वन है, एंड ट्वेल्व फिफ्टीन, फिफ्टीन बस फिफ्टीन टाइम।
ठीक है, और फाइव देख लो कितनी बार है, नो एक, ठीक है, दो, one two, now two and six eight, eight and four twelve, twelve and three fifteen, fifteen and two seventeen times. तो गाइज ये आ गया फाइव एंड टू, और मैंने क्या कहा, जो रेयर है वो आंसर है, तो इस बार रेयर है टू, कितनी बार फिफ्टीन, तो फिफ्टीन पेयर बनेगी। बचे हुए दो जो फाइव्स है, है ना, सेवनटीन टाइम्स फाइव है, तो फिफ्टीन तो पेयर बना लेंगे, और जो दो बच गए वो ऐसे ही कुआरे रह जाएंगे, but fifteen should be the number of trailing zeros. Come on guys, next question. तो इसका एक लास्ट क्वेश्चन ये करेंगे और फिर हम देखेंगे मैक्सिमम पावर थ्योरम। उसको आप ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि मैंने कहा है इनडायरेक्टली मैंने आपको कंसेप्ट ट्रिक बताई दी उसकी, बस आपको थोड़ा जस्टिफाई करना है। Now find the number of, guys पहले तो सीरीज देख के बता दो सर ये तो रैंडम सीरीज है। अरे नहीं, सिर्फ फैक्टोरियल सीरीज ही सिस्टमेटिक सीरीज नहीं होती। मैंने स्टार्टिंग में बताया ना प्रेडिक्टेबल सीरीज, तो ये प्रेडिक्टेबल है ना, one raise to one, two square, three cube, four raise to four, five raise to five, six raise to six. अगर मैं अगला नंबर पूछा आपको तुम निकाल सकते हो इलेवन रेस टू इलेवन, अगला twelve raise to twelve, yes. तो अगर आप नेक्स्ट नंबर प्रेडिक्ट कर सकते हो मतलब ये प्रेडिक्टेबल है, मतलब ये सिस्टमेटिक है। और सिस्टमेटिक सीरीज में रेयर कौन होता है, सिर्फ फाइव। जनरली सिस्टमेटिक सीरीज में रेयर कौन होता है, फैक्टोरियल में तो पक्का फाइव ही होता है, बट अदर सिस्टमेटिक सीरीज में भी जनरली फाइव ही होता है। फैक्टोरियल में तो आंखें बंद करके फाइव, लेकिन अदर सिस्टमेटिक जैसे कि इसमें भी रेयर कौन होगा, फाइव, क्योंकि देखो टू यहाँ पर भी आ रहा है, टू यहाँ पर भी आ रहा है, टू स्क्वायर मतलब फोर होता है और उसका रेस टू फोर है। टू यहाँ पर भी आ रहा है क्योंकि सिक्स का भी एक फैक्टर टू है, टू इंटू थ्री, टू यहाँ पर भी आ रहा है, टू क्यूब एंड टू यहाँ पर भी आ रहा है, टेन में टू इंटू फाइव। लेकिन गाइस देखो टू कितनी जगह आ रहा है, इतनी जगह, लेकिन फाइव कहाँ आ रहा है, सिर्फ फाइव सिर्फ यहाँ आ रहा है और फाइव सिर्फ यहाँ आ रहा है, है ना। तो रेयर कौन है, फाइव। तो सिर्फ फाइव काउंट करो। तो फाइव काउंट क्या करना है, देखो फाइव हमें काउंट करके दे दिया क्वेश्चन ने। मुझे बताओ यहाँ पे फाइव आएगा नहीं, फाइव यहाँ पर आएगा नहीं, फाइव आएगा सिर्फ यहाँ पे, फाइव यहाँ पर आएगा नहीं, फाइव आएगा सिर्फ यहाँ पे। मतलब आपको सिर्फ ये काउंट करना है, five raise to five and ten raise to ten. अब फाइव रेस टू फाइव में तो फाइव है ही आपके पास, ऑलरेडी फैक्टराइज करके दे दिया। ऐसे ही फैक्टराइज हम करते हैं ना, तो क्वेश्चन ने फैक्टराइज करके दे दिया। टेन मतलब क्या होता है, two into five raise to ten. बस हमने टेन को फैक्टराइज किया, टेन मतलब क्या, टू इंटू फाइव। तो गाइज अब सिर्फ फाइव कितनी बार है, फाइव यहाँ पे है पांच बार और फाइव यहाँ पर है दस बार, फाइव रेस टू टेन है ना, यानी फिफ्टीन टाइम्स, फिफ्टीन टाइम्स। टू हमारे पास भर भर के, देखो टू यहाँ पे दो है, फिर ये टू स्क्वायर का रेस टू फोर यानी टू इंटू फोर एट हो गया, फिर ये टू रेस टू सिक्स क्योंकि सिक्स का एक फैक्टर टू भी है, टू इंटू थ्री है ना, यहाँ पे टू क्यूब का रेस टू एट यानी ट्वेंटी फोर, तो यही हो गया, ये अकेला ट्वेंटी फोर इसको भारी है। और टू यहाँ पर भी तो है ना लास्ट में, टेन में टू इंटू फाइव यानी टू भी है।
तो टू तो हमारे पास भर भर के है, जो रेयर है वो आंसर है। और रेयर सिस्टमेटिक में जनरली कौन होता है, फाइव ही होता है। तो गाइस फाइव हमारे पास सिर्फ यहाँ पे था, सिर्फ यहाँ पे था। यहाँ फाइव कितनी बार था, पाँच बार। यहाँ फाइव टेन मतलब क्या होता है, five into two raise to ten. तो यहाँ फाइव कितनी बार है, दस बार। तो फिफ्टीन टाइम्स फाइव है, टू कई बार ये भर भर के है, लेकिन मैक्सिमम पेयर कितनी बनेगी, सिर्फ फिफ्टीन, और जितनी पेयर उतना आंसर, दैट्स इट। तो गाइज ये था आपका number of trailing zeros. अब मैक्सिमम पावर थ्योरम के थीम, क्वेश्चन का थीम कैसे होता है वो समझो, फिर तरीका जो मैंने आपको बताया वो मैं जस्टिफाई भी कर दूंगा। जो फैक्टोरियल सीरीज के लिए मैंने तरीका बताया था ना ट्रेलिंग जीरो निकालने का, वही तरीका है यहाँ पे, लेकिन वो हम कंपलसरी किसके साथ करते थे, फाइव के साथ, है ना, फाइव के साथ क्यों करते थे, क्योंकि ट्रेलिंग जीरोस निकालना है तो टू और फाइव ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वही दो इंपॉर्टेंट प्राइम फैक्टर है, लेकिन टू तो हमारे पास काफ़ी है, तो जो कम है बस वही काउंट करना था, तो इसलिए कम फाइव ही होता है, तो फाइव हमने काउंट किया उस मेथड से। अब यहाँ पे क्वेश्चन मैक्सिमम पावर थ्योरम में पता है कैसे आएगा, क्वेश्चन बोलेगा कोई भी एक नंबर मान लो वन हंड्रेड एंड टेन फैक्टोरियल को फाइव की कितनी मैक्सिमम, कौन सी मैक्सिमम पावर है फाइव की जो वन हंड्रेड एंड टेन फैक्टोरियल को डिवाइड करेगी। गाइस जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा what is the maximum power of five which divides one hundred and ten factorial completely, ठीक है, what is the maximum power of five which divides hundred and ten factorial completely. तो गाइज आपको पता है कि हंड्रेड एंड टेन फैक्टोरियल मतलब बहुत बड़ा नंबर आने वाला है, क्योंकि ये फैक्टोरियल मतलब पता है ना आपको, उसका डिसेंडिंग में मल्टीप्लीकेशन वन, इतना मल्टीप्लीकेशन बहुत बड़ा नंबर आएगा। तो इस बहुत बड़े से नंबर को फाइव की मैक्सिमम कौन सी पावर है जो डिवाइड करती है, जब क्वेश्चन ऐसा बोलेगा ना तो वही करना है जो आपने अभी किया गाइस। जिसका भी पावर पूछा है उसके प्राइम फैक्टर, अब ये फाइव खुद प्राइम फैक्टर है इसलिए आप ये कर सकते हो। याद रहे ये जो मेथड है ये सिर्फ प्राइम फैक्टर के लिए अप्लाई होगी। तो हंड्रेड एंड टेन बता रहा हूँ, सब चीज़ें क्लियर करूंगा, डोंट वरी। तो फिलहाल इस एग्जाम्पल पे आते हैं, फिर वो प्राइम वाली बात मैं वापस आपको जस्टिफाई करूंगा एग्जाम्पल के थ्रू। तो हंड्रेड एंड टेन फैक्टोरियल को डिवाइड करने वाला फाइव की मैक्सिमम पावर क्या, तो वैसे तो देखो फाइव रेस टू वन तो पक्का इसको डिवाइड करेगा, फाइव स्क्वायर यानी पच्चीस ही होता है वो भी करेगा, फाइव क्यूब भी कर सकता है। तो आपको बोला है वो मैक्सिमम पावर क्या है फाइव की, यानी इन शॉर्ट क्वेश्चन यही पूछना कितनी बार फाइव आएगा। number of trailing zeros में जो आप फाइव से ये ऑपरेशन करते थे hundred and ten raise to five plus hundred and ten raise to five square, उसमें भी आप फाइव काउंट करते थे, यहाँ पर भी फाइव की पावर ढूंढना है, मतलब फाइव काउंट करना है कि फाइव की वो मैक्सिमम पावर क्या, एन मतलब क्या, वो मैक्सिमम पावर जो इसको कंप्लीटली डिवाइड करेगी, कंप्लीटली, ठीक है। तो गाइज हंड्रेड एंड टेन जो भी फैक्टोरियल है उसको डिवाइड बाय फाइव, फिर hundred and ten raise to five square, same same five raise to one five square, और तब तक करते रहो जब तक डिनोमिनेटर छोटा है न्यूमरेटर से, तो बस यहाँ पे रुक जाओ क्योंकि आगे आएगा वन ट्वेंटी फाइव जो कि डेफिनेटली बड़ा है न्यूमरेटर से, और बस ये कितना हुआ टू टू ट्वेंटी टू, ये कितना हुआ फोर, यानी twenty six times, twenty six is the value of N. मतलब पता है फाइव की वो कौन सी मैक्सिमम पावर है जो हंड्रेड एंड टेन को कंप्लीटली डिवाइड करेगी, फाइव रेस टू ट्वेंटी सिक्स। ये एन कितना आया ट्वेंटी सिक्स। तो गाइज मतलब फाइव रेस टू वन तो इसको पूरा डिवाइड, क्योंकि इतना बड़ा नंबर है ना, तो five raise to one two ten twenty twenty five divide करेगा ही, फाइव रेस टू ट्वेंटी सिक्स भी इसको कंप्लीटली डिवाइड करेगा। हाँ, अगर आप five raise to twenty seven लोगे हंड्रेड एंड टेन को डिवाइड करने, तो फिर आंसर डेसिमल में आएगा। फाइव रेस टू ट्वेंटी फाइव इसको कंप्लीटली डिवाइड नहीं कर पाएगा क्योंकि फाइव की वो कौन सी मैक्सिमम पावर आपने निकाली जो इसको कंप्लीटली डिवाइड करेगी, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स। तो उसके ऊपर कोई भी पावर ले लो वो कंप्लीटली डिवाइड नहीं करेगी, वो डेसिमल में आएगा। चमका गाइस, है ना। तो यही ट्रिक है, जब भी क्वेश्चन, मैंने कहा पहले क्वेश्चन की थीम समझो, क्वेश्चन की थीम क्या है, जब भी आपको ऐसा बोलेगा कि what is the maximum power of this which divides that, what is the maximum power of this which divides that, तो ये मेथड काम आएगी। जैसे मैंने आपसे पूछा what is the maximum power of five which divides hundred and ten factorial, तो आपने क्या किया, वही जिसका फैक्टोरियल है उसको डिवाइड किया, जिसके प्राइम, जिस प्राइम फैक्टर की पावर पूछी थी उसके असेंडिंग पावर से, तब तक जब तक डिनोमिनेटर छोटा है, और फाइनली जो आंसर आया वही आपका पावर है, वही आपकी मैक्सिमम पावर है। सपोज, लेकिन इसमें एक ट्विस्ट देखो, अगर क्वेश्चन बोले what is the maximum power of twelve factorial, sorry what is the maximum power of six which divides twelve factorial. Again twelve factorial मतलब पता है ना, ट्वेल्व इलेवन टेन ऐसे करते करते वन तक, बहुत बड़ा नंबर आने वाला है। तो ट्वेल्व फैक्टोरियल को डिवाइड करने वाली सिक्स की मैक्सिमम पावर पूछा है, सिक्स की। गाइज इसके पहले आपको फाइव की पूछा था, फाइव ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा ना कि ये जो कंसेप्ट है, ये जो ट्रिक है, ये सिर्फ प्राइम फैक्टर के लिए अप्लाई होती है। तो मुझे बताओ यहाँ पे फाइव प्राइम था, नंबर ऑफ ट्रेलिंग जीरो में भी हम फाइव से कर रहे थे वो प्राइम था, यहाँ पर भी फाइव की पावर पूछी प्राइम है, लेकिन इस बार किसकी पावर पूछी सिक्स, तो six is not the prime. तो फिर क्या करें, तो सिक्स को फैक्टराइज करो, सिक्स को फैक्टराइज करो मतलब क्या, two into three, factorise form में कन्वर्ट किया, प्राइम फैक्टर क्या बने टू इंटू थ्री। तो गाइज अब आपको यहाँ पे रेयर कौन है, एक चीज तो आप समझ ही गए होंगे, टू इंटू फाइव में रेयर कौन था, जब हमने trailing zeros देखा फैक्टोरियल सीरीज में तो टू इंटू फाइव में रेयर कौन था? टू इंटू फाइव में रेयर फाइव था। यानी जो बड़ा होता है फैक्टोरियल सीरीज में, जो प्राइम फैक्टर बड़ा होता है वो रेयर होता है। तो यहाँ पे बड़ा कौन है? थ्री। तो आपको ये पूरी प्रोसेस जो है, जिसका भी फैक्टोरियल बोला है उसको डिवाइड करना है, लेकिन सिक्स से नहीं, टू से नहीं, हाईएस्ट प्राइम फैक्टर से। तो सिक्स में हाईएस्ट प्राइम फैक्टर कौन है? थ्री। तो थ्री से करो गाइस, ये थ्री से करो। मैंने कहा ना ये ट्रिक सिर्फ प्राइम के लिए होगी, लेकिन अब प्राइम क्या, अगर आपको क्वेश्चन ने ऐसा कंपोजिट दिया है तो उसको फैक्टराइज करो, और उसमें भी जो हाईएस्ट है वो रेयर होता है। टू तो हमारे पास भर भर के है, कम कौन है? थ्री। तो जो थ्री की मैक्सिमम पावर आएगी वही सिक्स की मैक्सिमम पावर रहेगी। जैसे नंबर ऑफ जीरोस कौन क्रिएट करता है? टेन, बट टेन कौन लाता है? टू इंटू फाइव। तो टू तो भर भर के है, जितने फाइव रहेंगे उतने ही टेन बनेंगे, उतने ही जीरोस बनेंगे, इसलिए हम फाइव काउंट किए थे। उसी तरह यहाँ पर आपको टू इंटू थ्री, सिक्स की पावर पूछा है, बट ये मेथड प्राइम के लिए अप्लाई होता है, तो उसके प्राइम फैक्टर ये है, उसमें जो बड़ा है वो कम। देख लो ना आप फाइव फैक्टोरियल में आप ही देख लो, five four three two one, two कितनी बार आया? देखो यहाँ पे आया, देखो यहाँ पे आया, और मतलब क्या टू स्क्वायर, लेकिन थ्री कितनी बार आया? सिर्फ एक बार। तो रेयर कौन है? जैसे टू और फाइव में रेयर फाइव था, टू और थ्री में भी रेयर कौन है? थ्री। इसका मतलब आप क्या समझे, जो बड़ा होता है वो रेयर होता है, और इसलिए ये मेथड में किससे करनी होगी? उस बड़े प्राइम फैक्टर से। तो जब आपको प्राइम फैक्टर की पावर पूछी है, जैसे कि यहाँ पे फाइव की पूछी थी, फिर तो टेंशन नहीं, डायरेक्ट करो। लेकिन जब किसी कंपोजिट नंबर की पावर पूछी है तो पहले उसको फैक्टराइज करो, और उसमें अगर उसका मैक्सिमम फैक्टर जो आएगा उससे प्रोसेस अप्लाई करो, है ना। जो हाईएस्ट उसका प्राइम फैक्टर है उस पर ये प्रोसेस अप्लाई करो, क्योंकि मैंने आपको एग्जांपल से बता दिया। फाइव फैक्टोरियल ही देख लो, सिक्स फैक्टोरियल ही देख लो, एट फैक्टोरियल ही देख लो, उसमें टू भर भर के, लेकिन थ्री कम आएगा एज कंपेयर विद टू, यानी जो बड़ा होता है वो रेयर होता है। तो ये थ्री से करो, ट्वेल्व फैक्टोरियल बोला है ना, तो थ्री रेस टू वन कब तक करो? जब तक डिनोमिनेटर छोटा है। Three raise to two, three raise to two होता है नाइन, आगे लेने की जरूरत है, थ्री क्यूब होता है ट्वेंटी सेवन, नहीं ये की जरूरत नहीं है। तो ये कितना हुआ? थ्री फोर ज़ार, और ये हुआ वन पॉइंट समथिंग। मैंने कहा ना पॉइंट समथिंग को छोड़ो, तो फाइव इज द आंसर. तो गाइस सिक्स की, अब ये जो फाइव आंसर है ये थ्री के लिए नहीं हुआ, अब ये पूरा किसके लिए हुआ? सिक्स के लिए, क्योंकि हम बस ये बोलना चाहते हैं कि थ्री कम से कम पांच बार तो आएगा ही, मतलब थ्री की वो मैक्सिमम पावर जो इसको डिवाइड करेगी वो पांच है ही, और टू तो हमारे पास ऐसे भर भर के पड़े हैं, तो इसलिए टू और थ्री दोनों मिलाकर यानी सिक्स की मैक्सिमम पावर कौन सी है जो इसको डिवाइड करेगी, वो है फाइव। यानी आप प्रोसेस भले ही थ्री के लिए कर रहे हो, लेकिन ये आंसर सिक्स का होगा, ये आंसर सिक्स का होगा। इस थोड़ा कंफ्यूजिंग है लेकिन एकदम ट्रिक बेस्ड है, एकदम ट्रिक बेस्ड है। हाँ इसमें थोड़े से ट्विस्ट है, हाँ इसमें थोड़े एडवांस ट्विस्ट है, बट जो कि हमारी ये बैच फाउंडेशन बैच है, तो फाउंडेशन बैच की गरिमा को ध्यान में रखते हुए मैं आपकी सिर्फ यहाँ पे basic level, basic foundation level करवा रहा हूँ। इसमें जो एडवांस है, कभी-कभी क्या होता है, हम किसी नंबर को जब फैक्टराइज करते हैं तो यहाँ पे पावर्स के साथ आया, यानी T two raise to four but into three आता है।
Two raise to four into three. अब आप बोलोगे सर मैक्सिमम तो थ्री है तो हम थ्री से करेंगे, नहीं, उस केस में टू से करना पड़ा सकता है। अब वो कैसे चेक करना है उसकी एक अलग कंसेप्ट है, है ना। उस केस में हमें टू से भी करना शायद पड़ सकता है, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि करना ही पड़ेगा, शायद करना पड़ सकता है। कभी कभी आगे रहता है टू रेस टू फोर, किसी नंबर का prime factor two raise to four into three square into seven, तो सेवन से करें या टू से करें या थ्री से करें, ये एक चैलेंजिंग होगा, वो चेक करने में अपने आप में एक बड़ी मेथड है, लेकिन वो एक एडवांस है। तो जैसे मैंने कहा है फाउंडेशन बैच है, तो मैं आपको यहाँ पे सिर्फ वही बता रहा हूँ जहाँ किसी भी नंबर का फैक्टराइज ये रेस टू वन में आ रहा है। जैसे सिक्स का टू इंटू थ्री, पावर में नहीं, यानी टू स्क्वायर इंटू थ्री में नहीं आ रहा है, है ना। तो इसलिए मैं टू स्क्वायर इंटू थ्री यानी ट्वेल्व की पावर नहीं पूछ रहा हूँ आपको, क्योंकि फिर इसमें हमें चेक करना होगा कि टू से किया जाए या थ्री से, क्योंकि यहाँ पे पावर आने वाला है, यानी यहाँ पे टू भी बटने वाला है, टू हमारे पास भर भर के होगा भी पर वो बटने वाला है। तो गाइज वो एक अपने आप में एक एडवांस कंसेप्ट है, इसलिए मैं वो अभी फिलहाल साइड में रख रहा हूँ। जहाँ पे प्राइम फैक्टर की पावर आ रही है ना, वो कंसेप्ट मैं साइड में रख रहा हूँ। जैसे हमने नंबर ऑफ जीरो में टू इंटू फाइव देखा था, तो हमें पता है फाइव सबसे रेयर होगा, क्योंकि यहाँ पे पावर भी सबकी वन वन थी, है ना। तो इसलिए टू इंटू फाइव पेयर हमें ढूंढना था, तो हमने फाइव ढूंढा, क्योंकि जहाँ पे पावर सबकी वन वन है या सेम है ना, तो जो बड़ा होता है वो रेयर होता है। तो टू इंटू फाइव में रेयर हुआ फाइव। सिक्स में क्या हुआ, टू इंटू थ्री, देखो यहाँ पर भी पावर सबकी वन वन है, तो जो बड़ा होता है वो रेयर होता है, इसलिए हमने थ्री से किया। गाइज समझ रहे हो? तो मतलब अगर आपको मान लो बोल दिया है कि one hundred and twenty four factorial में one one hundred and twenty four factorial को सिक्स की कौन सी मैक्सिमम पावर है जो डिवाइड करती है, तो हम क्या करेंगे फिर से सिक्स मतलब टू इंटू थ्री, रेयर कौन है, जो बड़ा है। देखो यहाँ सबकी पावर वन वन है ना, तो फिर हम ये कंसेप्ट यूज़ कर सकते हैं कि जो बड़ा है वो रेयर है, जो बड़ा है वो रेयर है। लेकिन जब यहाँ पे पावर कुछ टू हो, यहाँ पे थ्री हो, यहाँ पे टू हो, तो फिर उसके लिए चेक करने की एक अलग कंसेप्ट है जो एडवांस में आएगी। तो इसलिए मैं मैक्सिमम पावर थ्योरम का आपको सिर्फ बेसिक वाला पार्ट बता रहा हूँ इस फाउंडेशन में, ठीक है। तो टू इंटू थ्री ये होता है सिक्स, तो थ्री से हम करेंगे one twenty four upon three raise to one, one twenty four upon three square, one twenty four upon three cube, one twenty four, तब तक करते रहो जब तक डिनोमिनेटर बड़ा है, eighty one, one twenty four raise to two forty three नहीं ले सकते क्योंकि डिनोमिनेटर, सॉरी, तब तक करते रहो जब तक डिनोमिनेटर छोटा है। तो यहाँ तक डिनोमिनेटर छोटा था, आगे जाओगे तो डिनोमिनेटर बड़ा हो जाएगा। तो बस यही कर लो। और करना भी क्या है, करना पूरा नहीं है। ये कितना आया forty one point something, point something को छोड़ दो, ये कितना आया thirteen point something, point something गया, ये कितना आया फोर पॉइंट समथिंग, ये कितना आया वन पॉइंट समथिंग। बस इनको ऐड कर लो, इनका एडिशन जो भी आएगा वो रहेगी सिक्स की मैक्सिमम पावर, है ना। जैसे ये कितना है fifty four, fifty eight, fifty nine, तो six raise to fifty nine है जो इसको कंप्लीटली डिवाइड करेगी। सिक्स की वो मैक्सिमम पावर जो इसको कंप्लीटली डिवाइड करेगी वो फिफ्टी नाइन है। प्रोसेस भले ही हम थ्री से कर रहे हैं, लेकिन ये पूरा आंसर सिक्स का होता है।
जैसे जीरोस में मैंने कहा ना आपसे टेन टेन में एक जीरो है बट टेन को हम कैसे निकालते हैं? टू इंटू फाइव की पेयर बट काउंट क्या कर रहे थे? फाइव लेकिन आंसर क्या बता रहे थे? जीरो का। काउंट कर रहे थे फाइव आंसर बता रहे थे जीरो का। इसी तरह हम काउंट कर रहे थ्री लेकिन आंसर बता रहे सिक्स का। क्योंकि अगर इतने थ्री है तो टू तो डेफिनेटली उससे ज़्यादा है। यानी इतनी पेयर तो बनी जाएंगी सिक्स की फिफ्टी नाइन उससे ज़्यादा नहीं, उससे ज़्यादा अगर आप सिक्सटी पावर भी ले लो तो आंसर डेसिमल में आएगा कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगा, है ना? देख लो गाइस अगर ऐसा बोला जाए आपको कि भाई बताओ 15 की वो मैक्सिमम पावर क्या जो 115 फैक्टोरियल को डिवाइड करे बट अगेन 15 क्या हुआ कंपोजिट तो उस केस में क्या करो, उसको फैक्टराइज करो थ्री इंटू फाइव तो थ्री इंटू फाइव में रेयर कौन आएगा? फाइव जो बड़ा प्राइम फैक्टर है वो रेयर है। कब? जब इनकी पावर सेम है। पावर सेम है। जब पावर मैंने कहा ना, जब पावर अलग होगी, जैसे यहाँ पे स्क्वायर होगा या वन होगा तो उसका एक अलग एडवांस कंसेप्ट है समझने का। तो वहाँ की बात हम अभी नहीं करेंगे फाउंडेशन में, है ना? तो वहाँ की बात अभी नहीं करेंगे, लेकिन जब पावर सेम है तो डेफिनेटली जो बड़ा है वो रेयर है। तो ये पूरी प्रोसेस हम किससे करेंगे? वो पूरी प्रोसेस हम फाइव से करेंगे। Hundred and fifteen upon five hundred and fifteen upon five square तब तक करो जब तक डिनोमिनेटर छोटा है, आगे जाओ मत, आगे वन ट्वेंटी फाइव आने वाला है, यानी बड़ा हो जाएगा, छोड़ दो। तो ये हुआ ट्वेंटी थ्री ये कितना हुआ? फोर हज़ार, यानी ये हो गया ट्वेंटी सेवन। तो ये ट्वेंटी सेवन लेकिन भले ही हमने किया प्रोसेस फाइव से है, लेकिन किस पे अप्लाई होगा? यहाँ पे, यानी फिफ्टीन को मैक्सिमम पावर क्या जो इसको डिवाइड करे, fifteen raise to twenty seven. Come on guys, one thirty factorial को डिवाइड करने के लिए ट्वेंटी वन की मैक्सिमम पावर क्या? अगेन ट्वेंटी वन कंपोजिट नंबर है, इसको प्राइम फैक्टर कैसे करेंगे? सेवन इंटू थ्री बट इसमें बड़ा प्राइम नंबर देखो दोनों की पावर सेम है तो रेयर कौन होता है? जो बड़ा है, यानी सेवन। तो ये पूरी प्रोसेस हम सेवन से करेंगे, सेवन सेवन स्क्वायर, आगे मत जाओ क्योंकि डिनोमिनेटर बड़ा हो जाएगा। देख लो ये क्या आएगा, सेवन वन सेवन फाइव, ठीक है, फिफ्टीन पॉइंट समथिंग। ये क्या आएगा, टू पॉइंट समथिंग, यानी आंसर क्या हुआ, सेवनटीन। तो सेवनटीन क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन की मैक्सिमम पावर, सेवन की नहीं, ट्वेंटी वन की मैक्सिमम पावर जो इसको डिवाइड करेगी। सेम वही है यार जो ट्रेलिंग जीरो में फैक्टोरियल सीरीज के लिए हमने किया था, सिर्फ वह कंपलसरी फाइव से करते थे क्योंकि वह फाइव ही मैटर करता था, टू इंटू फाइव में फाइव सबसे रेयर था। लेकिन यहाँ जिसका भी बोला होगा उसको फैक्टराइज करो, फैक्टराइज करो, और जो बड़ा प्राइम फैक्टर है, अगर पावर सेम है, सेम है, सेम है, सेम है, वन वन टू टू जो भी अगर सेम है, तो जो बड़ा प्राइम फैक्टर है वो रेयर है, उसी को काउंट करो। वो काउंट करने के बाद जो भी आंसर आएगा वो फाइनल आंसर होगा। भले ही प्रोसेस सेवन से होगी बट वो आंसर ट्वेंटी वन का होगा, प्रोसेस फाइव से हुई आंसर फिफ्टीन का है। चमका गाइस, है ना?
और मैंने कहा कि उसमें एक जो एडवांस कंसेप्ट है उसमें जहाँ पावर अलग अलग हो फिर वो चेक करने का एक अलग स्टाइल है, तो उसकी बात हम बाद में करेंगे। सो गाइज शुरुआत करते हैं इसके क्वेश्चन की। तो आपको बोला है कि 146 फैक्टोरियल को डिवाइड करने वाली 5 की मैक्सिमम पावर क्या, दिस इज योर होमवर्क, है ना, समझ ही गए होंगे आप। 5 अपने आप में प्राइम है तो सीधा 5 से करो, सीधा 5 से करो। कब तक करना है आपको मालूम है, 125 तक। और आंसर बता देना। और यहाँ पे बोला है कि 146 सेम नंबर को डिवाइड कर 6 की पावर पूछी, लेकिन 6 कंपोजिट है तो 6 को आप क्या लिखोगे, 2 इंटू थ्री, और प्राइम हाईएस्ट प्राइम फैक्टर कौन है उसमें 3, पावर दोनों की सेम है, तो ये प्रोसेस 3 से करो। 146 अपॉन 3, 9, 27, कब तक, 81 तक, क्योंकि आगे डिनोमिनेटर बड़ा होने वाला है। और ये बस पॉइंट समथिंग को छोड़ो, जो भी क्वोशंट आ रहा है ऐड करो और वो आंसर इसका होगा। प्रोसेस 3 से हुई बट आंसर इसका होगा। तो देख लेना गाइज, मैं होमवर्क का आंसर बता दूं, मैं क्यों बताऊँ, आप ही कमेंट में बताना, है ना। तो आपको 3 होमवर्क दिया आज, ट्रेलिंग जीरो का एक दिया है जहाँ पे 2 नंबर का मल्टीप्लिकेशन था फैक्टोरियल वाला, और फिर इसका तो मैंने प्रोसेस बता ही दिया, बस आपको कैलकुलेट करना है इन दोनों का, ठीक है। तो इसका एडवांस कंसेप्ट बाद में, जहाँ पर हम एडवांस बैचेस देखेंगे, लेकिन फाउंडेशन इतना ही है इन दोनों का, ट्रेलिंग जीरो भी और मैक्सिमम पावर थ्योरम। तो गाइज बस पढ़ो, होमवर्क का आंसर बताओ और जुड़ जाओ नेक्स्ट टॉपिक में, जो कि अगेन धांसू टॉपिक होने वाला है exam point of view. Thank you so much, bye bye, good day, take care, enjoy.